हेलो दोस्तों, welcome to Gtech poly. तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बेहतरीन, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे। तो स्वागत है आप सभी का Production Technology के इस ब्यूटीफुल सेशन में, जिसमें दोस्तों हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वन शॉट क्लासेस, यानी कि एक शॉट में हम लोग एक चैप्टर को कंप्लीट कर रहे हैं, वो भी डिटेल में क्वेश्चन के साथ साथ में, ठीक है। तो कैसे हैं सभी लोग? फटाफट सभी लोग एक बारी से बताएंगे क्या हाल चाल है आप लोगों के, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई। Very good morning to all of you. Good morning Sonu, Kabir, Pinky, Rahul, Alok, Priyanshu, Naveen, कैसे हैं सब लोग? एक बारी से फटाफट सभी दोस्त सेशन को शेयर कर देंगे, सेशन को शेयर कर देंगे और दोस्तों लाइक करना नहीं भूलेंगे डेफिनेटली। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कैसी चल रही है पढ़ाई आप लोगों की? गुड मॉर्निंग आकाश, सोनू, कैसे हैं सब लोग? अरे the Indian research theory आपको रटना नहीं है प्यारे दोस्त, खास करके Production Technology में तो डेफिनेटली आपको रटना नहीं है। You have to feel it, मतलब आपको फील करना है, ठीक है। ये मशीन का सब्जेक्ट है दोस्तों, पूरा का पूरा आप फील करिए, अपना अपने अंदर से जो निकल के आए उस चीज को आप उसमें फील करिए, पेपर में आपको फील करना है, ठीक है। इसका ये मतलब थोड़े होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं drilling, drilling machine. Last class में हमने कंप्लीट कर लिया था मिलिंग क्या होता है, इस क्लास में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आपका अगला टॉपिक है drilling. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। तो क्या-क्या चीजें पढ़नी है एक बारी से हम लोग देख लेते हैं इसमें। तो सबसे पहले बेसिक बात आती है कि drilling का प्रिंसिपल क्या है, यानी Drilling machine क्या है, ठीक है। क्लासिफिकेशन पढ़ना है थोड़ा सा इसका, और किसके बारे में डिटेल में पढ़ना है दोस्तों इसमें, एक चीज के एक किसी एक के बारे में यहाँ पे डिटेल में पढ़ लेना हम लोगों को। कुछ प्रॉपर होते हैं ऑपरेशंस होते हैं दोस्तों इसके, drilling ऑपरेशंस होते हैं कौन कौन से, जैसे कि आपका हो गया drilling हो गया, स्पॉट फेसिंग हो गया, रीमिंग हो गया, बोरिंग हो गया, counter boring, counter sinking, hole milling, tapping, इन सभी प्रोसेस के बारे में पढ़ना है दोस्तों, ठीक है, ठीक है। उसके बाद देखिए ध्यान से दोस्तों क्या करना है इसमें, टाइप्स ऑफ ड्रिल्स के बारे में पढ़ना है, फीचर और नोमेनक्लेचर है किसका, ड्रिल का, ड्रिल को होल्ड करने के लिए डिवाइस, टाइप्स ऑफ रीमर, इन सब के बारे में दोस्तों इसमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं drilling है क्या। एक बारी से सब लोग बताइए drilling है क्या, आपके मन में drilling को लेकर के क्या आ रहा है? Drilling क्या होता है दोस्तों? Drilling जो टर्म मैंने यूज किया यहाँ पे drilling, ये क्या होता है?
Drilling क्या होता है? Drilling, drilling, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या करना? वर्कपीस में यानी कार्यखंड में क्या करना दोस्तों? होल बनाना, यही चीज है ना। लेकिन कंडीशन क्या है कि पहले से उस वर्कपीस में कोई होल ना हो। जैसे कि ये मान लीजिए एक वर्कपीस है, हमको क्या करना है, इस वर्कपीस पे होल बनाना है। इस पे कोई होल दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा, तो इस कंडीशन में जो हम ऑपरेशन करते हैं होल बनाने के लिए उसको हम लोग drilling बोलते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जो छेदता है, बहुत सही, ये भी अच्छी बात है। तो दोस्तों ये है, ये देखिए डेफिनेशन, इसमें यूज क्या होता है आपका, इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए एक ड्रिल टूल यूज होता है, जो कैसा दिखता है कुछ आप लोगों का ड्रिल टूल, ड्रिल टूल कुछ ऐसा दिखता है, ड्रिल टूल कुछ आप लोगों के लिए ऐसा दिखता है, जिसमें ड्रिल टूल कैसा होता है दोस्तों, ऐसा होता है, ठीक। ये ड्रिल टूल आपका होता है। ये क्या करता है दोस्तों, जो वर्क पीस होता है हमारे पास में, देखिए जो वर्क पीस होता है उस वर्क पीस में क्या करता है, drilling ऑपरेशन परफॉर्म करता है। यानी इसमें क्या करता है, होल करता है, होल करता है, होल करता है, होल करता है। कैसे होल करता है, यहाँ पे दोस्तों ये अटैच होता है चक से, जो स्पिंडल से जुड़ी होती है, और ये क्या करती है, मोटर की सहायता से चलाई जाती है, मोटर की सहायता से चलाई जाती है। तो क्या प्रोड्यूस होता है इस वर्क पीस में, इस कार्यखंड में क्या पैदा किया जाता है, क्या प्रोड्यूस किया जाता है, इस कार्यखंड में होल पैदा किया जाता है। अब जब यह पूरा कट जाएगा तो कैसा दिखेगा दोस्तों, जब पूरा कट जाएगा तो कुछ ऐसा दिखने लगेगा। क्या, पूरा कटने के बाद से कैसा दिखने लगेगा, पूरा कटने के बाद से दोस्तों कुछ ऐसा दिखने लगेगा, जब जब होल इसमें पैदा हो जाएगा, ठीक है, जब इसमें होल पैदा हो जाएगा तो कुछ ऐसा दिखने लगेगा, ये साइड साइड में बचेगा इतना मटेरियल। अब सुनिए ध्यान से, एक बात सुनिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान से, अगर, अगर ये होल आर पार बनाया जा रहा है, मतलब कि ऊपर से हम लोग देख रहे हैं नीचे तक हमको दिखाई दे रहा है, तो इसको हम लोग कहते हैं आर पार होल, आर पार होल, आर पार छिद्र, ठीक है। और अगर, अगर दोस्तों ये होल जो यहाँ पे हमने बनाया हुआ है, अगर ये होल कुछ अंदर तक हमने बनाया, जैसे मान लीजिए कि यही वर्क पीस में हमने काम किया, ये कुछ केवल कुछ दूरी तक ही होल बना, कुछ दूरी तक ही होल बना, तो इस तरह के होल को हम लोग क्या कहते हैं, इस तरह के होल को हम लोग कहते हैं ब्लाइंड होल। इस तरह के होल को हम लोग कहते हैं blind hole, blind hole, blind hole, कि हम केवल कुछ दूरी तक ही इसमें होल बना रहे हैं, कुछ दूरी तक ही इसमें ड्रिल कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं हम लोग ब्लाइंड होल, ठीक। और, और दोस्तों अगर कुछ आप लोगों का वर्क पीस कैसा बन के तैयार हो रहा है, कुछ ऐसा तैयार हो रहा है, देखिए ध्यान से, कुछ ऐसा तैयार हो रहा है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, देखिए ध्यान से इधर, कुछ अगर इसमें ऐसा होल बनाया जा रहा है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, टेपर होल कहते हैं। कौन सा होल बोलते हैं इसको? इस होल को हम लोग कहते हैं टेपर होल। अगर टेपर दिख रहा है तो टेपर होल, ठीक। अब बात करते हैं दोस्तों इसके डेफिनेशन की, क्या होती है इसकी डेफिनेशन। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या होता है कि drilling ऐसी क्रियाएं हैं, ऐसी ऑपरेशन है जिसके द्वारा किसी कार्यखंड में वृत्ताकार hole, circular hole, circular hole बनाए जाते हैं। ये क्रियाएं धातु या अधातु, मेटल या नॉन मेटल किसी पर भी की जा सकती हैं, किसी भी मटेरियल पे की जा सकती हैं, ठीक है। Drilling क्रियाओं के द्वारा ऐसे कार्यखंड में छिद्र किया जाता है जिनमें पहले से कोई होल मौजूद नहीं होता है। ऐसे कार्यखंड पे होल बनाया जाता है जिसमें पहले से कोई होल मौजूद नहीं होता है, ठीक है। Drilling की क्रिया Drilling machine या खराद मशीन द्वारा की जाती है। Drilling की क्रिया Drilling machine या खराद मशीन दोनों द्वारा की जाती है। लेथ मशीन पे कैसे की जाती है दोस्तों? लेथ मशीन पे दोस्तों ध्यान दीजिए कैसे की जाती है। देखिए ध्यान से, ये आपका होता है हेड स्टॉक, ये हेड स्टॉक होता है। इसमें क्या होता है, आपका चक लगा होता है ऐसे, ठीक है। स्पिंडल पे, ये जो सामने स्पिंडल होता है, इस स्पिंडल पे चक लगा होता है। अब इस चक में क्या करिए आप लोग, वर्क पीस को माउंट करवा दीजिए, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, वर्क पीस। यहाँ पे जो टेल स्टॉक होता है दोस्तों, टेल स्टॉक, ये जो टेल स्टॉक होता है, टेल स्टॉक पे क्या करना है आपको, ड्रिल टूल लगाना है। और ड्रिल टूल को लगा करके क्या करना है, इस पे खिसका खिसका के खिसका खिसका के खिसका खिसका के इधर लेके आना है। फिर उसके बाद क्या करना है, इसमें होल पैदा करना। तो ये किस पे होता है, ये लेथ मशीन पे, लेथ मशीन पे, ठीक। और अगर दोस्तों आपको ड्रिल मशीन पे होल तैयार करना है तो उसके लिए आप कौन सी मशीन यूज करेंगे, Drilling machine, Drilling machine का यूज करते हैं। तो ये जो होल तैयार किए जाते हैं कौन कौन से मशीन पे, लेथ मशीन और Drilling machine दोनों पे तैयार किए जाते हैं, ठीक है। एक प्यारा दोस्त है, मैं उसका कमेंट ले ले रहा हूं, कबीर नाम है उसका। उसकी बहुत ही अलग अलग डिमांड रहती है, समझ में नहीं आता करना क्या चाह रहे हो। डेली हर एक क्लास में क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाता है, कह रहा सर क्वेश्चन बता दीजिए। हर दिन उसको डेफिनेशन दिया जा रहा है, कह रहा सर ये डेफिनेशन अच्छा है, ऐसे डेफिनेशन लेके आइए। मतलब आप जब सब चीज जानते हैं तो फिर मतलब क्या निकलता है इस चीज का। सभी लोग, आप ही लोग रिप्लाई दे दीजिए उसको। ध्यान दीजिए दोस्तों, Drilling is a process, या ऐसा प्रोसेस है in which circular hole are made. किसमें, वर्क पीस में। आप यहाँ पे देख रहे होंगे दोस्तों, एक क्या लगा हुआ है आपका, ये ट्विस्ट ड्रिल है, ये आपका एक ड्रिल है, ये वर्क पीस है।
ये ड्रिल है, ये वर्कपीस है। ये ड्रिल क्या कर रहा है दोस्तों, ये ड्रिल क्या कर रहा है, ये स्पिंडल की सहायता से घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है और अंदर की तरफ जाए जा रहा है, जाए जा रहा है, जाए जा रहा है और क्या कर रहा है, मटेरियल को निकाल रहा है और क्या पैदा कर रहा है, इसमें होल पैदा कर रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा, जब, जब भी आपके एग्जाम में पूछे तो आपको फिगर डेफिनेटली आपको बनाना ही बनाना है, ठीक है, ये चीज, ठीक। अब आगे बात करते हैं, जो अगली बात आती है प्रिंसिपल ऑफ drilling की। देखो प्रिंसिपल ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, प्रिंसिपल सिंपल सी बात यह है कि इसमें होता क्या है, जो ये ड्रिल टूल हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे ड्रिल टूल, ड्रिल टूल, इसमें बेसिक प्रिंसिपल का मतलब क्या हुआ कि आपका जो टूल दिखता है दोस्तों कैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है। जो टूल होता है दोस्तों कुछ ऐसा दिखता है, लेकिन इसके आप नीचे देखेंगे तो नीचे क्या होता है, एक पोर्शन ऐसा क्या होता है, नुकीला होता है। जैसे ये आप ध्यान दीजिए, अगर इसको आप ड्रिल टूल मानिए तो इसके नीचे का पोर्शन क्या है, नुकीला है। तो सबसे पहले कौन सा पोर्शन टच में आता है वर्क पीस के, ये नुकीला पोर्शन, ये जो शार्प पोर्शन है यही सबसे पहले टच में आता है। ये जो शार्प पोर्शन है, शार्प पोर्शन यही सबसे पहले किसके टच में आता है, ये सबसे पहले वर्क पीस के टच में आता है, ठीक है, कांटेक्ट में। और उसके बाद क्या करता है, उसके बाद लगातार दोस्तों क्या करता है ये, उसके बाद क्या करता है, जैसे जैसे नीचे आता जाता है ये सारे जो कटिंग एजेस होते हैं, कटिंग एजेस, ये मटेरियल को रिमूव करते रहते हैं, मटेरियल को रिमूव करते रहते हैं और क्या करते हैं, उसके बाद वर्क पीस में यानी कार्यखंड में क्या करते हैं, होल पैदा कर देते हैं। यही इसका बेसिक प्रिंसिपल है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं कि classification of drilling machine. Drilling machine को कितने तरह से क्लासीफाई किया जा सकता है। चिप्स प्यारे दोस्त, यहाँ पे देखिए एक चीज लगा हुआ है, ये आप देख रहे होंगे, ध्यान दीजिए यहाँ पे, ये कुछ आपको ऐसे दिख रहा है मैकेनिज्म, इसको हम लोग कहते हैं फ्लूट। फ्लूट आप जब ये देखिए एक एक बारी बारी से बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है नीचे, तो फ्लूट के माध्यम से क्या करता है, चिप्स बाहर की ओर निकलता जाता है। जैसे जैसे ये नीचे नीचे जाता रहता है, नीचे जाता रहता है, यहाँ पे कटे होते हैं फ्लूट्स। ये चीज जो होता है दोस्तों, ये आप देखिए ऐसे ध्यान से, बीच में ऐसे स्लॉट रहते हैं, ये जो स्लॉट आपको दिख रहा है इसको हम लोग कहते हैं फ्लूट, ठीक है। इसी फ्लूट से होकर के क्या होता है, चिप्स आपका बाहर की ओर आता रहता है। एक बार इस फ्लूट से आया, फिर उसके बाद जो अगला फ्लूट होता है उसमें आता है, फिर अगले फ्लूट में आता है, इस तरह से ये चिप्स क्या होता है, बाहर की ओर निकल जाता है, ठीक। तो ये होता है दोस्तों आपका बेसिक प्रिंसिपल। इसमें ये चीज देख लीजिए, ट्विस्ट ड्रिल है एक, जो क्या कर रहा है, वर्क पीस में जा रहा है, जा रहा है। सबसे पहले कौन सा पॉइंट कॉन्टेक्ट में आया इसका, ये वाला पॉइंट, जो सबसे नीचे वाला बिंदु है, नीचे वाला बिंदु आया। उस टाइम पे जैसे ही वो अंदर गया, क्या किया, मशीनिंग करना स्टार्ट कर दिया, drilling करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, जो चिप्स पैदा हो रहे हैं इस मार्गों से, इन रास्तों से, इन रास्तों से होकर के क्या होते हैं, बाहर की ओर निकल जाते हैं, ठीक।
अब बात करते हैं बेसिक क्लासिफिकेशन दोस्तों, क्या क्या कितने तरह से क्लासीफाई किए जा सकते हैं। देखो क्लासिफिकेशन ऐसा लोड वाली बात नहीं है, दो ही तरह से क्लासीफाई किया गया है। पहला ये कि हम कहीं उठा के अगर ले जा सकते हैं तो उसको हम पोर्टेबल कहते हैं, दूसरा ये अगर फिक्स कर दें तो उसको फिक्स कहेंगे। ठीक है, तो ध्यान दीजिए दोस्तों यहाँ पे, ध्यान दीजिए दोस्तों यहाँ पे कितने तरह से इसको क्लासीफाई किया गया है। ये है आपका पोर्टेबल Drilling machine पहला, दूसरा है फिक्स Drilling machine. पोर्टेबल का मतलब अगर मान लीजिए हम कोई ऐसा Drilling machine यूज कर रहे हैं जिसको हमने क्या किया, यहां से उठाया और ले जाके यूज, जहां पे यूज करना है वहां यूज कर लिया, तो उसको हम लोग कहते हैं पोर्टेबल, मतलब कि उठा करके ले जा रहे हैं। फिक्स मतलब एक जगह पे हमने फिक्स कर दिया, अब हमको किसी वर्क पीस पे काम करना है तो हम उस वर्क पीस को लेके जाएंगे और काम करवाएंगे उस पे। ठीक है, तो ये होता है दोस्तों आपका क्लासिफिकेशन ऑफ Drilling machine. ध्यान दीजिए यहाँ पे सबसे पहले बात आती है पोर्टेबल Drilling machine की। तो इसमें होता क्या है दोस्तों, इस प्रकार की मशीन से मशीन में मशीन से एक जगह रखे हुए पार्ट और मशीन में छेद कर सकते हैं। मतलब जैसे सुनिए ध्यान से, यहाँ पे हमने क्या किया, आप सिंपल सी बात सुनिए, आपके घर में जब वायरिंग होती है तो क्या होता है कि जो वहां पे लाइनमैन होता है, लाइन वाला, वो क्या करता है, वो एक Drilling machine लेके आता है, जैसे किसी दीवार में छेद करना होता है, ठीक है, उसको वायर निकालने के लिए, तो वहां पे जो Drilling machine वो यूज करता है उसको हम लोग कहते हैं पोर्टेबल Drilling machine. हाँ हाँ, वही वॉल drilling. सबसे पहले जो यूज, वो जो यूज करता है किसे, उसे हम क्या कहते हैं, पोर्टेबल Drilling machine. मतलब वो उठा करके लेकर के आया, एक जगह पे हमारा कार्यखंड क्या है, यानी दीवार फिक्स है, उसमें क्या किया, छेद कर दिया, उसमें छेद कर दिया, वो आपका पोर्टेबल Drilling machine है। तो जगह की कमी होने के होने पर इस मशीन का वहां रखकर हम कहीं भी रख करके छेद कर सकते हैं, यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। ये मशीन भार में हल्की होती है, इनको प्रयोग करना क्या होता है, आसान होता है। अब ये दोस्तों कई तरह की होती हैं, ये आपकी जो मशीन है ये कई तरह की होती है, जैसे कि ब्रेस्ट Drilling machine हो गई, हैंड Drilling machine हो गई, इलेक्ट्रिक हैंड Drilling machine हो गई, रैचेट ब्रेस्ट Drilling machine हो गई, न्यूमैटिक हैंड Drilling machine. ये कुछ इसके क्लासिफिकेशन है दोस्तों। तो अगर आप देखेंगे रैचेट, ये जो आपका होता है कौन सा, ब्रेस्ट Drilling machine कुछ ऐसा दिखता है। ब्रेस्ट Drilling machine आप लोगों का कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों। ध्यान दीजिए इसमें कैसे drilling किया जाता है, मैं बता रहा हूं आप लोगों को। ये आपका होता है चक, ये होता है चक, इसको हम लोग कहते हैं हैंडल। ये होता है दोस्तों जो हम अपने हैंड से क्या करते हैं, इसको हैंड से पकड़े रहते हैं, हैंड से पकड़ने के लिए, सपोर्ट देने के लिए।
ठीक, होता क्या है दोस्तों, इसमें हम अपना लगा देते हैं ड्रिल टूल, इसमें हम लगा देते हैं ड्रिल टूल। अब होता क्या है दोस्तों, हम इस हैंडल को क्या करते हैं, घुमाते हैं, घुमाते हैं, जिस जगह पे छेद करना है, जैसे यहाँ पे हमको छेद करना है, हमने यहाँ पे रखा, हैंडल को पकड़ के क्या किया, हमने चलाना स्टार्ट कर दिया, चलाना स्टार्ट कर दिया। उससे क्या होता है, ये जो यहाँ पे स्पिंडल लगा हुआ दोस्तों, ये भी रोटेट करता है, जो ये स्पिंडल रखा हुआ ये भी रोटेट करता है, जिस कारण से चक रोटेट करता है, और जब चक रोटेट करता है तो वर्क पीस में क्या होता है, drilling हो जाता है। ठीक, तो ये होता है दोस्तों आपका ब्रेस्ट Drilling machine. इसी तरह से होती है आपकी hand drilling machine. Hand drilling machine दोस्तों आपने कारपेंटर के शॉप पे देखा होगा, जो बढ़ई यूज करते हैं लकड़ी को, लकड़ी में छेद करने के लिए, वो कुछ ऐसा दिखता है आपको। इसमें क्या होते हैं दोस्तों, आपके ये गियर्स कटे होते हैं, गियर होते हैं, ये ये क्या होते हैं, गियर बने होते हैं इस पे। वो क्या करता है, इस हाथ, एक हाथ से इस हैंडल को पकड़ता है, एक हाथ से इसको पकड़ता है, जिस जगह पे छेद करना होता है वहां पे ड्रिल टूल रखता है, फिर इसको क्या करता है, खूब तेजी से नचाता है, खूब तेजी से घुमाता है, जिस कारण से ये क्या करता है, नीचे की ओर जाता है और वर्कपीस में छेद कर देता है, होल कर देता है। इसे हम लोग कहते हैं हैंड Drilling machine. ये आपका हैंड से ऑपरेटेड होता है, हाथ से चलाया जाता है, हैंड ऑपरेटेड। ठीक, ठीक है दोस्तों। उसके बाद बात आती है दोस्तों इलेक्ट्रिक Drilling machine. ये वाला Drilling machine जो आपके घरों में यूज किया जाता है जब वायरिंग के टाइम पे, कब वायरिंग के दौरान आप लोग देखे होंगे, वायरिंग के टाइम पे ये यूज किया जाता है। इसमें होता क्या है दोस्तों, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कराई जाती है, किसके माध्यम से, वायर के माध्यम से, और इसके अंदर एक मोटर लगा होता है, यहाँ पे एक मोटर लगा होता है, उस मोटर से एक शाफ्ट लगी होती है, उस मोटर से क्या होती है आपकी, उस मोटर से एक शाफ्ट लगी होती है, उस शाफ्ट को हम लोग कहते हैं स्पिंडल, उस शाफ्ट को हम लोग कहते हैं स्पिंडल, और इस स्पिंडल पे लगा होता है चक, उसी चक पे लगी होती है दोस्तों आपकी ड्रिल टूल, उसी चक पे क्या लगा होता है आपका ड्रिल टूल, ड्रिल टूल। जब इसमें क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी हम लोग फ्लो करवाते हैं तो होता क्या है, आपका मोटर चलने लगता है, जिससे क्या होती है, स्पिंडल घूमती है। जब स्पिंडल घूमता है तो स्पिंडल से लगा होता है दोस्तों आपका चक, चक घूमता है, चक आपका घूमने लगता है, जिस कारण से ये जो ड्रिल टूल है ये भी घूमता है, और जो सामने आपकी दीवार वगैरह है, दीवार इसमें क्या करता है, ये छेद कर देता है, होल कर देता है। हाँ हाँ सही है, सही है, कोई बात नहीं।
ठीक है। उसके बाद देखिए ध्यान से दोस्तों, ये होता है ratchet drilling machine. Ratchet drilling machine दोस्तों आपको कुछ ऐसा दिखता है, ये भी सारी चीज मैकेनिज्म इसकी भी सेम है। ऊपर से पकड़िए इसको, ऐसे ऐसे घुमाया जाता है। देखिए यहाँ से पकड़ते हैं इसको, ऐसे ऐसे घुमाते हैं, ऐसे ऐसे, ये नीचे की ओर क्या करता है, ड्रिल करता जाता है। अब कई बच्चों के मन में आ रहा होगा सर इसका निगेटिव डायग्राम बता दीजिए, तो सिंपल सा डायग्राम बनेगा दोस्तों, कुछ अंतर नहीं है, ठीक है। ऐसे आप लोगों को बनाना है प्यार से, बस ऐसे बना देना है आप लोगों को प्यार से। यहाँ पे मोटर लगाइए, ऐसे मोटर लगा दिया आपने, इसको पूरा बॉडी ढक दीजिए ऐसे। उसके बाद क्या करना है आपको, नीचे ऐसे बना देना है। ये आप लोग वायर दिखा दीजिए, ये आपका डायग्राम तैयार हो गया। सारे पार्ट्स को बता दीजिए, बस आपको सिंपल सिंपल सा डायग्राम बनाना इसमें, ठीक। उसके बाद बात आती है न्यूमेटिक Drilling machine की। ये बेसिकली दोस्तों आप लोगों का किसमें यूज किया जाता है, अधिकतम देखते हैं आप लोग वहां पे यूज करते हैं सीएनसी, सीएनसी मशीन वगैरह के साथ साथ में दोस्तों इसका बहुत ज्यादा यूज होता है। सीएनसी मशीन जहां पे लगी होती है वहां पे देखिए दोस्तों होता क्या है इसमें, ये देखिए इसमें क्या करते हैं हम लोग, कंप्रेस्ड एयर सप्लाई करते हैं, संपीड़ित हवा। इसमें क्या करते हैं हम लोग, compressed air, compressed air, compressed air supply करते हैं, जिस कारण से दोस्तों यहाँ पे आपका एक लगा होता है रोटर, वो घूमता है और उस रोटर से क्या होता है दोस्तों आपका ये पूरा का मैकेनिज्म घूमता है, जिससे क्या होता है किसी वर्क पीस में ये होल बना देता है। हालांकि दोस्तों आपके एग्जाम में ये बहुत ना के बराबर पूछता है, ये आपके एग्जाम में बहुत ही ना के बराबर पूछता है, तो मैं इसको नहीं कहूंगा कि आप लोग याद करिएगा इसका डायग्राम वगैरह, लेकिन आ गया तो आप लोग लिख सकते हैं बस इसके बारे में ये चीज। आप इसमें क्या होती है, कंप्रेस्ड एयर यूज होती है, वो एयर जाती है दोस्तों, कैसे चलाती है इसको, इसको अंदर चलाती है जो आप रोटर लगा होता है, जिससे क्या होता है रोटर जब घूमता है तो नीचे हमारी शाफ्ट घूमती है, शाफ्ट घूमती है, चक घूमता है, चक घूमता है, तो पूरा का पूरा ये क्या घूमता है, टूल घूमता है, जिससे ये वर्कपीस में छेद बना देता है। हाँ हाँ सब बता रहे, सब बता रहे। अब आती है सबसे महत्वपूर्ण बात, तो इस पे दोस्तों आप लोग कर लीजिए डबल स्टार मार्क, इस पे आप लोग लगाइए खूब सारा स्टार मार्क, खूब सारा स्टार मार्क लगाइए। जो महत्वपूर्ण बात आती है दोस्तों फिक्स्ड Drilling machine की, यही आपके एग्जाम में पूछता है, ठीक है। इसका एक पार्ट क्लासिफिकेशन होता है वो आपसे पूछता है। तो इसमें क्या होता है, इसको हम लोग कहते हैं स्टेशनरी Drilling machine, मतलब एक जगह पे हमने इसको फिक्स कर दिया, उसके बाद क्या कर रहे हैं, drilling ऑपरेशन परफॉर्म करवा रहे हैं। हमने इस मशीन को क्या किया, एक जगह पे फिक्स कर दिया, उसके बाद क्या कर रहे हैं, drilling ऑपरेशन परफॉर्म करवा रहे हैं, तो उस मशीन को हम लोग कहते हैं स्टेशनरी Drilling machine, ठीक है। ये कितने प्रकार की होती है दोस्तों, छह तरह की होती है। एक होता है आपका bench type sensitive drilling machine, bench type sensitive drilling machine, दूसरा होता है आपका पिलर टाइप Drilling machine, तीसरी होती है गैंग Drilling machine, एक होता है मल्टी स्पिंडल Drilling machine, उसके बाद बात आती है रेडियल Drilling machine की, फिर आती है कॉलम टाइप Drilling machine.
ठीक है, अब बात करते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण बात आती है दोस्तों आपकी, कौन सी सबसे इंपॉर्टेंट जो बात आती है, बेंच टाइप Drilling machine की। किसकी बात करते हैं दोस्तों हम लोग? हम लोग बात करते हैं सबसे पहला वाला जो आपका है बेंच टाइप Drilling machine. ये आपके एग्जाम में बहुत पूछता है दोस्तों, bench type drilling machine, bench type drilling machine. तो ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहले आप यहां पे समझिए सारी चीजों को, उसके बाद यहां पे मैं बताता हूं आपको। तो ध्यान दीजिए, सबसे नीचे क्या होता है, यहाँ पे सबसे नीचे जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेस। बेस मतलब आधार, ठीक। आधार का काम क्या होता है, पूरे पूरे मशीन के भार को क्या करना, अपने ऊपर रखना और एक फाउंडेशन पे क्या होना, सेट हो जाना, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं बेस। यहां पे दोस्तों ये जो लगा होता है इसको हम लोग कहते हैं कॉलम। ये पूरा का पूरा जो होता है दोस्तों इसको हम लोग कहते हैं कॉलम। क्या बोलते हैं, कॉलम। यहां पे भी लिखते चलिए, इसको हम लोग कहते हैं बेस, इसको दोस्तों हम लोग कहते हैं कॉलम, ठीक। इस कॉलम में थोड़ी सी ऊपर आप लोग जब जाएंगे, थोड़ा सा ऊपर आप लोग जाएंगे तो यहां पे क्या लगा होता है, टेबल का मैकेनिज्म। यहां पे टेबल को माउंट करने के लिए क्या लगा होता है, टेबल मैकेनिज्म। इसको हम लोग कहते हैं दोस्तों टेबल। इसको हम लोग क्या कहते हैं, टेबल बोलते हैं। इस टेबल पे क्या करते हैं दोस्तों, वर्कपीस को, वर्कपीस को होल्ड करते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं टेबल। इसको क्या कहते हैं, टेबल कहते हैं। उसके बाद यहां पे आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों एक हैंडल लगा हुआ है, एक हैंडल लगा हुआ। ये हैंडल का जो काम होता है टेबल को क्या करना, ऊपर नीचे मूव करवाना, साथ ही साथ में एक जगह पे फिक्स करवाना। ये जो हैंडल होती है, जैसे देखिए आप घरों में देखते होंगे क्या किया जाता है, कोई चीज जब ओपन किया जाता है उसको बंद करने के लिए, एक जगह पे रोकने के लिए कुछ आप लोग क्या करते हैं, मैकेनिज्म यूज करते हैं, ठीक है। सेम उसी तरह से ये हैंडल होता है, ये क्या करता है, टेबल को, टेबल को फिक्स करने के लिए, फिक्स करने के लिए, फिक्स करने के लिए इस हैंडल का यूज किया जाता है, ठीक। उसके ऊपर जब आप लोग जाएंगे थोड़ा सा और ऊपर, तो आपको दोस्तों क्या दिखेगा, इस साइड में दिखेगा एक मोटर, इस साइड में दिखेगा एक मोटर। ये मोटर जुड़ी होती है इलेक्ट्रिसिटी से, ये मोटर जुड़ी होती है इलेक्ट्रिसिटी से। इस मोटर में देखिए, इस मोटर के ऊपर में एक शाफ्ट लगा हुआ है। ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे इलेक्ट्रिक मोटर, ये जो इलेक्ट्रिक मोटर देख रहे हैं दोस्तों, इलेक्ट्रिक मोटर, इस मोटर के ऊपर में लगा हुआ है एक शाफ्ट। इस शाफ्ट के ऊपर दोस्तों यहाँ पे लगी हुई है स्टेप्ड पुली। कौन सी पुली? स्टेप्ड पुली। कौन सी पुली दोस्तों? स्टेप्ड पुली। ये क्यों लगाया गया है? डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी रेशियो को प्राप्त करने के लिए क्या लगाया गया दोस्तों यहाँ पे? Stepped pulley. Different different velocity ratio को प्राप्त करने के लिए क्या लगाया गया है यहाँ पे? स्टेप्ड पुली। इसे हम लोग कहते हैं stepped pulley, stepped pulley, stepped pulley. ठीक, ध्यान से देखिए दोस्तों, ये हो गया इस साइड का मैकेनिज्म। इसमें पूरा आपका क्या लगा हुआ है? स्टेप्ड पुली, स्टेप्ड पुली। ठीक, इसके ऊपर देखिए ध्यान से, यहाँ पे बेल्ट माउंटेड है। ये क्या लगा हुआ है दोस्तों? बेल्ट लगा हुआ है। इस बेल्ट का काम क्या होता है? देखिए, जब ये मोटर चलती है तो मोटर के चलने से ये पुली घूमती है। जिस पुली, इस पुली के घूमने से क्या होता है दोस्तों, ये बेल्ट क्या करता है, ये अपना पावर जो है यहाँ से इस पुली से लेकर के जाता है किस पे, इस वाली दूसरी पुली पे। तो ये कौन सी हो गई दूसरी पुली, ये हो गई आपकी पहली पुली। अरे पुली में कोई भी बेल्ट लगा लो दोस्त यहाँ पे, ठीक है। आप लोग मान लो फ्लैट बेल्ट आपने लगा लिया या बी बेल्ट लगा लिया। देखो बेसिकली इसमें जो यूज होता है उसको हम लोग कहते हैं बी बेल्ट, ठीक है। बेसिकली हम लोग जो यूज करते हैं बी बेल्ट यूज करते हैं। यहाँ पे लिख लो ये भी, कौन सा बेल्ट यूज करते हैं, बी बेल्ट। अब सुनिए ध्यान से दोस्तों, उसके नीचे क्या लगा होता है, उसके नीचे जब आप लोग आएंगे, उसके नीचे जब आप लोग आएंगे तो ये क्या होती है, ये पुली जुड़ी होती है आपकी स्पिंडल से। ये पुली जुड़ी होती है दोस्तों आपकी अंदर स्पिंडल से, स्पिंडल से किससे लगी होती है, स्पिंडल से। उस स्पिंडल के नीचे दोस्तों आपका लगा होता है चक। स्पिंडल के नीचे क्या माउंटेड होता है, चक। और उस चक में क्या लगा होता है आपका टूल। चक में क्या लगा होता है, टूल। ये हो गई दोस्तों आपकी चक। चक, चक के नीचे क्या है दोस्तों आपका ये टूल, ठीक। ये टूल क्या करता है, इस पे जो हमने कार्यखंड को रख रखा है दोस्तों, वर्कपीस को जो रख रखा है, उस वर्कपीस पे क्या करता है, drilling परफॉर्म करता है। अब सुनिए दोस्तों पूरा का पूरा वर्किंग। सबसे पहले जब मोटर में इलेक्ट्रिक सप्लाई दी जाती है, विद्युत की सप्लाई दी जाती है, तो उस कारण से ये मोटर क्या करता है, घूमता है, जिसके साथ में यहाँ पे लगी हुई स्टेप्ड पुली भी घूमती है। इस स्टेप्ड पुली का पावर अब क्या किया जाता है, बेल्ट की सहायता से दूसरे वाले स्टेप्ड पुली पे ट्रांसफर किया जाता है। दूसरे वाले स्टेप्ड पुली के नीचे लगा होता है स्पिंडल, जिससे कि क्या होता है, हमारा स्पिंडल भी घूमता है। अब जब स्पिंडल घूमता है तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या होता है, हमारा चक घूमता है। जब चक घूमता है जब चक घूमता है दोस्तों, चक घूमने से क्या होता है, टूल घूमता है, जिससे कि क्या करता है, ये वर्कपीस पे, ये वर्कपीस पे क्या करता है, होल को प्रोड्यूस करता है, होल को पैदा करता है, यानी कि drilling ऑपरेशन परफॉर्म करता है। यही इसका वर्किंग प्रिंसिपल है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे एक हैंडल लगा हुआ है, ध्यान दीजिए, एक यहाँ पे हैंडल लगा हुआ है जिसे हम लोग कहते हैं फीड हैंडल। ये एक हैंडल लगा हुआ है, सुनिए ध्यान से, जैसे जो ऑपरेटर इस पे काम कर रहा होता है वो क्या करता है, टूल को ऊपर नीचे करता है। जो टूल है, यहाँ पे टूल लगा हुआ है, उस टूल को ऊपर नीचे करता है, तो उसको ये चीज आभास होता है कि हाँ ये टूल वर्कपीस के कांटेक्ट में गया है कि नहीं गया है, गया है कि नहीं गया है, क्या ये drilling ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो उस चीज के लिए यहाँ पे ये हैंडल लगा होता है। ठीक है, तो सुनिए ध्यान से दोस्तों, अब चलिए बारी बारी से मैं आपको वो चीज पूछ रहा हूं, सबको आपको जवाब देना है। सबसे पहले नीचे क्या होता है दोस्तों आपका, इसमें नीचे नीचे क्या होता है, ये नीचे क्या होता है बताइए फटाफट से। नीचे क्या होता है इस मशीन में, सबसे नीचे वाला पार्ट क्या होता है, उसके बाद एक कॉलम लगा हुआ है, इस कॉलम पे यहाँ पे मैंने कुछ लगाया हुआ था ऐसे, इस कॉलम पे मैंने यहाँ पे कुछ माउंट किया हुआ था, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बताइए सभी लोग, फटाफट से सब लोग बताइए, बारी बारी से बोलते चलिए दोस्तों। इसी वक्त इसको याद करिए, दोबारा वाला काम ही मत रखिए, तुरंत के तुरंत आप लोग याद करिए चीजों को, तुरंत के तुरंत ही याद रखिए चीजों को, दोबारा वाला काम नहीं रहना चाहिए दोस्तों, इसी वक्त याद करिए सारी चीज। क्या बोलते हैं इसको, बेस। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, बेस बोलते हैं। इसको क्या कहते हैं, टेबल। ठीक, ये क्या होता है आपका, हैंडल। कौन सा हैंडल, टेबल को फिक्स करने के लिए हैंडल। इसको बोलते हैं मोटर। इस मोटर की शाफ्ट से जुड़ी होती है दोस्तों आपकी, इस मोटर की शाफ्ट से लगी होती है स्टेप्ड पुली। स्टेप्ड पुली, वो स्टेप्ड पुली दोस्तों आपकी यहाँ पे भी जुड़ी होती है, वही स्टेप्ड पुली क्या होती है यहाँ पे भी जुड़ी होती है। ठीक है, यही स्टेप्ड पुली क्या होती है दोस्तों आपकी यहाँ पे भी जुड़ी होती है बेल्ट की मदद से, बेल्ट की हेल्प से। और इस स्टेप्ड पुली यहाँ पे आपका एक होता है दोस्तों फीड हैंडल, एक होता है फीड हैंडल। फीड हैंडल का काम क्या होता है फटाफट बताइए एक बारी से सब लोग। फीड हैंडल का काम क्या होता है, फीड हैंडल का काम मोटर से जुड़ा होता है बेल्ट, बहुत सही, मोटर से जुड़ा होता है बेल्ट नवीन, मोटर से जुड़ा होता है बेल्ट की पुली से? ये पुली है, कौन सी पुली? स्टेप्ड पुली, ठीक। ये आपका ड्राइवर, अगर मान लीजिए ड्राइवर वन है तो ये आपका ड्रीवन स्टेप्ड पुली है, मतलब ये चलाता है और ये चलती है। ये क्या होता है दोस्तों आपका स्पिंडल, ये, ये चक होता है, यहाँ पे स्पिंडल अंदर है आपका ऐसे, इसको हम लोग कहते हैं स्पिंडल। ये होता है चक, चक से लगा होता है टूल। इस हैंडल का काम बताइए फटाफट से, इस हैंडल का क्या काम होता है, क्या हैंडल करता है ये, ये वाला हैंडल क्या काम करता है? ड्रिल बाइट, ड्रिल बाइट, बहुत बढ़िया पंकज, बहुत बढ़िया। ड्रिल क्या करने के लिए? ड्रिल बिट को अप डाउन मोशन करवाने के लिए, ड्रिल बिट को अप डाउन मोशन करवाने के लिए, बहुत बढ़िया, ठीक है। ये जो हैंडल होता है कि किस, किस काम में आता है? ड्रिल बिट को अप डाउन मोशन करवाने के लिए। अब आइए इसका थ्योरी देख लेते हैं दोस्तों बारी बारी से, ध्यान दीजिए थ्योरी में क्या लिखना है। इसको सेंसिटिव Drilling machine के नाम से भी जाना जाता है, इसे हम लोग सेंसिटिव Drilling machine भी बोलते हैं। इसका आकार काफी छोटा होता है, बेंच टाइप Drilling machine का आकार काफी छोटा होता है। इसको आसानी से फर्श पर या बेंच पे रख करके भी किया जा सकता है। इसको हम किसी बेंच पे भी रख के आराम से काम कर सकते हैं या फ्लोर पे भी रख के काम कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए ध्यान से, इसका प्रयोग छोटे कार्यखंड लगभग 10 एम एम तक का होल बनाने के लिए, जैसे सुनिए 10 एम एम मतलब समझ रहे हैं 1 सेंटीमीटर का होल बनाने के लिए केवल केवल इसका यूज होता है, 1 सेंटीमीटर का। इसमें कास्ट आयरन का एक बेस होता है, नीचे साइड में आप जो देख रहे हैं दोस्तों, ये जो नीचे में बेस है, ये बेस किसका बना होता है? कास्ट आयरन का। क्यों कास्ट आयरन का क्यों बनवाते हैं दोस्तों? क्योंकि at the time of machining, machining के समय बहुत ज्यादा वाइब्रेशन पैदा होता है, उस वाइब्रेशन को सोखने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए हम बेस को क्या बनाते हैं? कास्ट आयरन का, ठीक। जिसके एक किनारे पे क्या होता है, एक वर्टिकल कॉलम लगा होता है। वर्टिकल कॉलम कहाँ पे लगा हुआ है? इस किनारे पे वर्टिकल कॉलम लगा हुआ है दोस्तों। वर्टिकल मतलब ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर कॉलम लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए इस स्तंभ के ऊपरी सिरे पर चालन ड्राइव यानी ड्राइव मैकेनिज्म लगी हुई है पूरी की पूरी। ऊपर साइड में क्या है दोस्तों, ऊपर के साइड में ध्यान से देखिए, यहाँ पे ऊपर के साइड में पूरा ड्राइव मैकेनिज्म है, ठीक। वही चीज यहाँ पे है दोस्तों। इसके एक बिना सिरे वाला क्या होता है, B belt, endless B belt use होता है, जिसका एक सिरा क्या होता है विद्युत मोटर तथा दूसरा सिरा क्या होता है बी खांचे वाली स्टेप्ड पुली पे लगा होता है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। उसके बाद देखिए अगली बात देखिए, ये तो इतनी बात हो गई। अब आगे बात करते हैं, इस स्टेप्ड पुली के द्वारा ही स्पिंडल को घुमाव गति प्रदान की जाती है, जिससे कि ड्रिल घूमता है। ध्यान दीजिए, यही यही चीज जो मैंने आपको बताया है ना, उसको बकायदा थ्योरी में भी आपके लिए लिख करके लेके आए हैं, ठीक है। स्पिंडल को विभिन्न गतियों पर घुमाने के लिए बी पट्टे को, जो यहाँ पे बी पट्टा है उसको आवश्यकता के अनुसार किसी भी खांचे में, खांचे वाली पुली में फिट किया जा सकता है। इसका मतलब सुनिए ध्यान से, आपको मैं एक बार बी बेल्ट समझा दे रहा हूं सही तरीके से। देखिए ये जो आपका होता है दोस्तों, ये कुछ ऐसी पुली होती है, जो स्टेप्ड पुली होती है दोस्तों, स्टेप्ड पुली कुछ ऐसी होती है, ठीक। ये देखिए, अगर इसका ऊपर वाला एंड बड़ा होता है तो इस एंड पे क्या होता है, ये छोटा होता है दूसरे एंड पे, फिर उसके बाद उसके नीचे थोड़ा सा बड़ा, फिर उसके नीचे दोस्तों सबसे बड़ा, ऐसे लगा होता है ये। अब मान लीजिए दोस्तों आपको क्या करना है, विभिन्न विभिन्न प्रकार की गति लेनी है, बहुत से डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की गति लेनी है, तो बारी बारी से आप इस पट्टे को पहले क्या कर सकते हैं, इस पुली पे चला सकते हैं, इस पुली पे चला सकते हैं, या फिर दोबारा आप चाह रहे हैं तो इस पुली पर भी चला सकते हैं, या आपको ऐसा कोई वेलोसिटी रेशियो चाहिए तो इस पुली पे भी चला सकते हैं, ठीक। यही होता है स्टेप्ड पुली, ध्यान से देख लीजिए, स्टेप्ड पुली यही होता है, ठीक है, यही है स्टेप्ड पुली, इसी को हम लोग कहते हैं स्टेप्ड पुली। स्टेप्ड पुली का मतलब ये एक पुली बड़ा, दूसरा छोटा, तीसरा और छोटा, ये बड़ा, ये छोटा, इससे ये बड़ा, इससे ये बड़ा। स्टेप मतलब एक स्टेप क्या हो, बढ़ता जाए। जैसे पहले आप हैं, आपके बाद आपके भैया, उसके बाद दीदी, मतलब ऐसे होंगे ना सब लोग, स्टेप बाय स्टेप सब लोग हैं ना उसमें उम्र में, उसी तरह से ये भी होता है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें क्या होता है, कुछ मशीनों में स्पिंडल को चलाने के लिए सीधे ही विद्युत मोटर का यूज किया जाता है। बहुत सारी ऐसी मशीन होती है, बहुत सारी ऐसी मशीन होती है जिसमें क्या होता है दोस्तों, सीधे इलेक्ट्रिक मोटर का यूज किया जाता है। इसको 12 विभिन्न विभिन्न गतियों पर चलाया जा सकता है, 12 भिन्न भिन्न गतियों पर चलाया जा सकता है इस स्टेप्ड पुली को। इस मशीन में चालन यंत्रावली को मोटर सहित कॉलम की किसी भी ऊंचाई पर एडजस्ट किया जा सकता है। वही चीज यहाँ पे बताया मैंने। इस कॉलम पर एक स्विवल टेबल लगा होता है। ये जो टेबल है दोस्तों, ये क्या होता है, घूमने वाला टेबल होता है। ये टेबल क्या कर सकता है दोस्तों, घूम भी सकता है, ठीक है, घूर्णी टेबल होता है।
उसके बाद देखिए ध्यान से, जिसको क्षैतिज में क्षैतिज में किसी भी तथा कॉलम को किसी भी ऊंचाई तक सेट किया जा सकता है। ये थ्योरी हो गया दोस्तों जो मैंने आपको बताया हुआ है पूरा पूरा। मेन चीज है आपको वर्किंग प्रिंसिपल आना चाहिए। ये सारी चीजें मैंने आपको बता दिया दोस्तों, ये आप लोग देख लीजिएगा थ्योरी, ठीक है, कुछ अलग नहीं है दोस्तों। देखिए वही वही चीज मैंने बताया। इस क्या होता है, स्पिंडल के निचले सिरे में सामान्यतः मोर्स टेपर का एक छिद्र बना होता है जिसमें ड्रिल चक, स्पिंडल के नीचे वाले सिरे पे क्या लगा होता है, ड्रिल चक, और उस चक में क्या लगा होता है दोस्तों, ड्रिल के सैंक को पकड़ा जाता है, जो ड्रिल का सैंक होता है, ठीक। स्पिंडल को कार्यखंड के विरुद्ध फीड प्रदान करने के लिए एक हत्थे का प्रयोग किया जाता है। इस मशीन में क्रिया के समय हाथ द्वारा फीड देते समय ऑपरेटर को क्या किया जाता है, एक आभास हो जाता है। जो वहां पे हैंडल लगा हुआ है, जब वो हैंडल से फीड देता है तो उसको एक फीलिंग आती है कि हाँ ये टूल मेरा वर्कपीस को टच किया कि नहीं टच किया, टच किया कि नहीं टच किया, ठीक। उसके बाद देखिए ध्यान से, ड्रिल कार्यखंड को ठीक इस प्रकार से घुमा रहा है या नहीं, इन सब के बारे में उसको जानकारी हो जाती है। उसके पश्चात कार्यखंड के आर पार होल चुका है या नहीं, इन सब के बारे में, ठीक है। देखिए स्विबल टेबल दोस्तों सिंपल सा मतलब ये समझिए, यहाँ पे जो टेबल यूज हो रहा है स्विबल टेबल आपका एक रोटेटरी टेबल भी होता है स्विबल टेबल, लेकिन यहाँ पे जो हम लोग यूज कर रहे हैं बेसिकली वो फिक्स टेबल यूज कर रहे हैं। किसी किसी कंडीशन में आपको दिखेगा टेबल भी थोड़ा बहुत ऐसे रोटेट करती है, स्विबल टेबल, ठीक है। ये स्विबल टेबल नहीं है आपकी, यहाँ पे जो यूज किया हमने, लेकिन यूज करते हैं, ठीक है, घोड़ी मेज रोटेटिंग टेबल होता है वो। तो ये है दोस्तों आपका क्या, जो आपको मैंने बताया यहाँ पे कौन सा सेंसिटिव Drilling machine. अब आगे बात आती है पिलर टाइप Drilling machine की। अब बात आती है दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण जो बात आती है, किसकी बात आती है, pillar type drilling machine. Same है दोस्तों, सुनिए ध्यान से, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है, बस इसकी हाइट क्या होती है, जैसे जैसे मैं पांच फीट का हूं, अब ये मेरे से सात फीट का हो गया, सात फीट का हो गया मतलब ये मेरे से बड़ा हो गया, तो इसी को हम लोग कहते हैं पिलर टाइप Drilling machine. इस मशीन की सहायता से, इस मशीन की सहायता से वहां पे हमने 10 एम एम तक वर्कपीस में होल किया था, 10 एम एम, यहाँ पे हम उससे ज्यादा कर सकते हैं, 30 एम एम तक, 30 एम एम तक का होल हम लोग बना सकते हैं पिलर टाइप Drilling machine में। बाकी सारी मैकेनिज्म सेम है, सब कुछ सेम है दोस्तों, ये मशीन बिल्कुल सेम है, इसमें कुछ भी अंतर नहीं होता, बस इसके हाइट में क्या होता है, परिवर्तन होता है, ठीक है। तो इसका थ्योरी देखिए दोस्तों, इसको हम लोग मानक पिलर, पिलर मशीन भी कहते हैं। इसका प्रयोग बड़े आकार के, एक सेकेंड, इसका प्रयोग बड़े साइज के, इसका प्रयोग बड़े आकार के धातु खंडों में छेद करने के लिए किया जाता है।
इसका प्रयोग बड़े आकार के धातु खंडों में छेद करने के लिए किया जाता है, ठीक है, धातु खंडों में छेद करने के लिए किया जाता है। यह भी एक प्रकार से बेंच टाइप Drilling machine है, सब कुछ सेम है दोस्तों, बस इसकी हाइट क्या होती है, ऊंची होती है। ये हाइट में क्या होता है और ऊंचा होता है और ही लंबा होता है, ठीक है, बाकी सारी चीजें सेम है। इस, इसमें 25 एम एम तक की क्या होती है, drilling करने की क्षमता होती है। जैसे 25 एम एम बात करें दोस्तों, लगभग लगभग ये 2.5 सेंटीमीटर तक का होल बना सकता है। मतलब इस वर्कपीस में क्या करना है हमको, 2.5 सेंटीमीटर का होल बनाना है, तो उसके लिए हम किसका यूज करते हैं, पिलर टाइप Drilling machine का। हाँ, केवल हाइट में अंतर है दोस्तों, बस केवल केवल हाइट में अंतर है, बाकी सारी चीजें सेम है। डायग्राम आप लोग बिल्कुल यही बनाएंगे। ये क-, क्या है दोस्तों, बस आपको हाइट दर्शा देना है, हाइट प्लस, देखिए ध्यान से, इसमें अंतर कहाँ कहाँ पे मैं बता दे रहा हूं। इसकी हाइट क्या होती है, ज्यादा होती है, पहली बात हो गई। दूसरी बात जो होती है दोस्तों, ये 25 एम एम तक का होल बना सकता है, 25 एम एम, 25 एम एम से 30 एम एम, ठीक है, बहुत जगह 30 एम एम भी मिलेगा आपको, 25 से 30 एम एम तक का होल, तक का होल, ठीक है। और साथ ही साथ में इसमें जो एक चीज और बात आती है स्पिंडल के आरपीएम की, तो वो आरपीएम थोड़ा सा वेरी करता है इस कंडीशन में, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों आपका, ये दो इसमें मेजर अंतर है कि हाइट इसकी ज्यादा होती है बस। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे बात आती है स्पेसिफिकेशन ऑफ Drilling machine की। यही दो चीज आपके एग्जाम में पूछा जाएगा दोस्तों, जो मैंने आपको बताया है, और, और चीजों के बारे में आपको जानने की आवश्यकता नहीं है, बस इस पे आप फोकस करके जाइए, ठीक है। बात आती है साइज एंड स्पेसिफिकेशन की, तो मैंने आपको स्पेसिफिकेशन का क्या मतलब बताया था, स्पेसिफिकेशन का क्या मतलब बताया था, स्पेसिफिकेशन का मतलब, स्पेसिफिकेशन का मतलब होता है दोस्तों मैं कितना लंबा हूं, कितना चौड़ा हूं, कितना खाना खा सकता हूं, कितना पचा सकता हूं, ठीक है, कितना पढ़ सकता हूं, कितना दौड़ सकता हूं, कितना सो सकता हूं, ये सारी चीजें मेरी साइज और स्पेसिफिकेशन में आती हैं। उसी तरह से Drilling machine की भी कुछ क्या होती है, साइज और स्पेसिफिकेशन होती है। जैसे कि ड्रिल के केंद्र से कॉलम के स्तंभ की लंबवत दूरी, इसका मतलब क्या हुआ, आप यहाँ पे देख रहे होंगे दोस्तों, ये ड्रिल का सेंटर हो गया और कॉलम के ये जो टॉप वाला पोर्शन हो गया, इसकी दूरी, ये भी बहुत मेंशन मायने रखती है, ये भी इसके स्पेसिफिकेशन में आता है। पहला स्पेसिफिकेशन हो गया। दूसरा बात करें दोस्तों अगर हम यहाँ पे कि मेज के ऊपरी सतह से स्पिंडल के निचले सिरे की अधिकतम दूरी, मतलब अगर दूसरी बात करें दोस्तों यहाँ पे, ये हो गया स्पिंडल का टॉप मोस्ट पोर्शन, स्पिंडल का सबसे नीचे वाला भाग, और ये हो गया नीचे मेज, तो इसके बीच की दूरी क्या रखना है हमको, इसके बीच की दूरी क्या रखना है, ये भी एक स्पेसिफिकेशन आता है इसका।
ठीक, तीसरा बात करें दोस्तों यहाँ पे अगर अगली बात तो यहाँ पे आती है पकड़े जाने वाले drilling टूल का अधिकतम व्यास। भाई हम यहाँ पे ड्रिल टूल कितने एमएम का यूज कर रहे हैं, कितने एमएम का यूज कर रहे हैं, उसका डायामीटर भी मायने रखता है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ध्यान से देखिए दोस्तों, स्पिंडल की उच्चतम तथा निम्नतम स्थितियों के बीच की दूरी, स्पिंडल की अधिकतम हाइट और न्यूनतम हाइट के बीच की दूरी ये भी मायने रखती है कि हम कितना मोशन करवा रहे हैं इसको, कितना कितना ऊपर नीचे मोशन करवा रहे हैं, ठीक है जी। नहीं, बिल्कुल नहीं। रेडियल मशीन की दशा में उसकी भुजा की लंबाई, अगर रेडियल मशीन यूज कर रहे हैं तो उसके आर्म की लंबाई भी मायने रखती है। स्पिंडल की गतियों की रेंज, ठीक। उसके बाद मेज का व्यास कितना है, मेज का व्यास मतलब कि अगर हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे स्विबल टेबल यूज कर रहे हैं। स्विबल टेबल दोस्तों कुछ ऐसा होता है, स्विबल टेबल आप लोगों का कुछ ऐसा होता है, ठीक है। अगर कभी बनाना हो तो बना लीजिएगा। स्विबल टेबल आपका कुछ ऐसा होता है। तो इस कंडीशन में स्विबल टेबल का व्यास कितना है, इसका व्यास कितना है, ये भी मायने रखता है, इसका भी स्पेसिफिकेशन है एक, ठीक है। उसके बाद मोटर की हॉर्स पावर कितनी है, अश्व शक्ति कितनी है, भाई हम कितने हॉर्स पावर का मोटर यूज कर रहे हैं, मशीन का टोटल भार कितना है, वेट कितना है यहाँ पे, मशीन के द्वारा कवर किया जाने वाला फर्श का क्षेत्रफल, कितने एरिया में वो मशीन मशीन अपना काम कर रही है, ये सारी चीजें आती है किसमें, इसके साइज और स्पेसिफिकेशन में। तो फटाफट सभी लोग बताएंगे कितने स्पेसिफिकेशन होते हैं। सबसे पहला सबसे पहला सुनिए ध्यान से, ड्रिल का जो सबसे नीचे वाला पोर्शन है यानी कि सेंटर जो है उससे कॉलम के टॉप पोर्शन की दूरी, यहां पे ड्रिल के सेंटर से कॉलम के सबसे मोस्ट वाले पोर्शन की दूरी, दूसरा स्पिंडल के सबसे निचले सिरे से टेबल के बीच की दूरी, ड्रिल टूल का व्यास, टेबल का व्यास, टेबल का व्यास, ठीक है, कार्यखंड कितना बड़ा पकड़ा जा सकता है, मशीन कितना एरिया कवर कर रहा है, मशीन का भार कितना, ये सारी चीजें आपकी स्पेसिफिकेशन में आते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब आगे बात आती है कि विभिन्न प्रकार के कौन-कौन से ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं आपके Drilling machine के द्वारा, drilling के द्वारा। वेरियस ऑपरेशंस कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले जो बात आती है drilling की ही आती है। तो drilling में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे लिख लीजिए, drilling में क्या किया जाता है, drilling में सर्कुलर होल, सर्कुलर होल काटा जाता है, ठीक। ये आपका क्या है दोस्तों, यहाँ पे टूल है, ये क्या है, वर्कपीस। ये क्या कर रहा है, ये टूल क्या कर रहा है, वर्कपीस में क्या कर रहा है, होल कर रहा है, होल कर रहा है। तो ये पहला ऑपरेशन आपका drilling ही होता है।
ठीक है, आगे बात करते हैं बोरिंग का। एक बारी से सब लोग बताएंगे बोरिंग क्या होता है। ये क्या ही चल रहा है कमेंट बॉक्स में। बोरिंग क्या होता है? बोरिंग, बोरिंग, बोरिंग क्या होता है दोस्तों? सुनिए ध्यान से, बोरिंग क्या होता है। आपने drilling ऑपरेशन परफॉर्म कर लिया, drilling ऑपरेशन आपने परफॉर्म कर लिया। अब मान लीजिए कि आपके डिजायर्ड डायमेंशन के हिसाब से नहीं है, जैसा आप लोग चाह रहे थे, जितना लंबा चौड़ा होल चाह रहे थे उस तरह का होल नहीं है। तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, उस कंडीशन में उसके होल का साइज बढ़ाने के लिए आप एक ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जिसको आप लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, जिसको हम कहते हैं बोरिंग। जिसको हम लोग क्या करते हैं, बोरिंग कहते हैं। तो बोरिंग का यूज किस लिए होता है, ड्रिल किए गए, ड्रिल किए गए होल का व्यास बढ़ाने के लिए। बात करें इसके डायग्राम की तो देखिए ध्यान से दोस्तों, जैसे मान ले सबसे पहले यहाँ पे अगर ये हमारा एक वर्क पीस है, इस वर्क पीस में क्या है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे होल है, इसमें होल कटा हुआ है। इस वर्क पीस में क्या है, होल कटा हुआ है। थ्री डी में बनाना है तो बना लो, थ्री डी में भी कुछ अलग नहीं करना है थ्री डी में, ठीक। बस आपको क्या कर देना, थोड़ा सा अंतर कर देना है। अंतर कुछ इस प्रकार से कि इसको थोड़ा सा ऊपर करो, ऐसे कर दो, इसको भी क्या कर दो, थोड़ा सा ऐसे कर दो। अब ये थ्री डी लगने लगा आपका, ठीक। इसका व्यास बढ़ाने के लिए दोस्तों, इसका क्या करने के लिए, डायामीटर बढ़ाने के लिए, डाया बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए या हमको उपयुक्त साइज जो चाहिए उसमें लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बोरिंग। कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, बोरिंग। और इसके लिए जो टूल यूज करते हैं दोस्तों, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बोरिंग टूल। जिस टूल का यूज करते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, बोरिंग टूल, ठीक। आप देखिए ध्यान से, वो बोरिंग टूल कैसा दिखेगा दोस्तों आपके यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये हो गया, ये हो गया, क्या बात है, मजा आ गया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद कुछ ऐसे बना लीजिए इस डायग्राम को, कुछ ऐसे बना लीजिए इस डायग्राम को, ठीक। इसमें जो टूल यूज होता है दोस्तों, टूल कुछ आप लोगों का कैसा होता है, ये जो टूल यूज होता है, ये टूल आप लोगों का, ये जो टूल यूज होता है, ये टूल कुछ ऐसा होता है। ये जो टूल यूज होता है, ये टूल का, ये देखिए ध्यान से, टूल कुछ ऐसा होता है, इसको हम लोग कहते हैं बोरिंग टूल। इसको क्या कहते हैं हम लोग, बोरिंग टूल बोलते हैं, बोरिंग टूल, बोरिंग टूल। और इस ऑपरेशन को हम लोग कहते हैं बोरिंग। ये आपका क्या हो गया, वर्क पीस हो गया। पहले इसमें दोस्तों क्या था, इतना बड़ा होल था। अब क्या हो गया, जब ये बोरिंग ऑपरेशन होना शुरू हुआ तो कितना बड़ा होल बन गया, इतना बड़ा। तो इस ऑपरेशन को हम लोग कहते हैं बोरिंग।
ठीक है, देखिए ध्यान से, इसमें बोरिंग ऑपरेशन क्या होता है, ध्यान दीजिए दोस्तों। यहाँ पे बोरिंग ऑपरेशन, बोरिंग क्रिया के द्वारा पहले से बने छिद्र, पहले से बने छिद्र का व्यास बड़ा तथा उपयुक्त साइज का बनाया जाता है, उपयुक्त साइज का बनाया जाता है। बोरिंग क्रिया करने के लिए बोरिंग टूल का प्रयोग किया जाता है। ये हो गया बोरिंग का डेफिनेशन कि बोरिंग के द्वारा क्या किया जाता है, पहले से बने होल का व्यास बढ़ाने के लिए, डायामीटर बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए और डिजायर्ड साइज पाने के लिए, डिजायर्ड शेप एंड साइज पाने के लिए जो ऑपरेशन किया जाता है उसको क्या कहते हैं, बोरिंग। ठीक, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जो अगली बात आती है रीमिंग की। अब बताइए रीमिंग में और बोरिंग में क्या अंतर है, रीमिंग में और बोरिंग में क्या अंतर है, फटाफट बताइए। सब लोगों ने पढ़ रखा होगा रीमिंग क्या होता है, बताइए बताइए रीमिंग क्या होता है, बोलिए फटाफट से। अब मान लीजिए दोस्तों, मान लीजिए कि आपने drilling ऑपरेशन परफॉर्म किया, लेकिन उसमें क्या हो रहा है, बहुत ही माइक्रो, मतलब कि point zero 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 one metre का आपको क्या चाहिए, और थोड़ा सा क्या चाहिए, होल चाहिए, और वो होल कैसा चाहिए, फिनिश्ड चाहिए, वो होल कैसा चाहिए, फिनिश्ड चाहिए। तो उस कंडीशन में जिस ऑपरेशन को यूज में लाते हैं उसको हम लोग कहते हैं रीमिंग। उस कंडीशन में जिस ऑपरेशन को यूज में लाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, रीमिंग। तो इस क्रिया के द्वारा पहले से बने छिद्र में सूक्ष्म कटाई करके, बहुत ही छोटा सा माइक्रो, माइक्रो कटिंग करके क्या करते हैं, उसकी सही माप तथा फिनिश प्राप्त करना की जाती है। इस क्रिया के लिए रीमर का यूज करते हैं हम लोग। रीमर किसका यूज करते हैं, रीमर। ये रीमर कैसे दिखते हैं दोस्तों, ये रीमर आप लोगों के कुछ कैसे दिखते हैं, कुछ ऐसे दिखते हैं। ये रीमर्स जो होते हैं दोस्तों कुछ कैसे दिखते हैं, ये जो रीमर्स होते हैं दोस्तों कुछ ऐसे दिखते हैं। ये रीमर्स होते हैं दोस्तों कुछ ऐसे दिखते हैं, ठीक है। रीमर्स होते हैं कुछ ऐसे दिखते हैं। इन रीमर्स का यूज किस लिए होता है दोस्तों, रीमिंग का, रीमिंग का प्रयोग जो होता है, रीमिंग का यूज माइक्रो होल, बहुत ही मतलब माइक्रो कटिंग ऑपरेशन के लिए, माइक्रो कटिंग करता है, माइक्रो कटिंग बहुत ही छोटा सा सूक्ष्म, सूक्ष्म साइज बढ़ाने के लिए, सूक्ष्म कटिंग करके होल बढ़ाने के लिए, ठीक है, बहुत ही माइक्रो कटिंग करके होल करने के लिए। तो ये आपका ऑपरेशन जो होता है दोस्तों इसको हम कहते हैं रीमिंग, ठीक है। फिनिशिंग एंड स्मूथिंग करने के लिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सरफेस फिनिश सही से क्लीन साफ, बहुत बढ़िया।
Very good, very good, very good. अब बात आती है दोस्तों आपकी काउंटर सिंकिंग की। काउंटर सिंकिंग क्या होता है? काउंटर सिंकिंग क्या होता है सुनिए ध्यान से दोस्तों। आपको डायग्राम में तो कुछ चीजें दिख रही होंगी, कुछ टेपर होल बनाने के लिए, मतलब कि जैसे मान लीजिए दोस्तों आपके पास में कुछ वर्क पीस है, कोई वर्क पीस है, कोई एक वर्क पीस है, कार्यखंड है, कोई एक कार्यखंड है जो कि खंड खंड है, ठीक है, ऐसे टू डी रखते हैं, थ्री डी छोड़िए, एक कार्यखंड है जिसमें पहले से होल बना हुआ है, जिसमें कि पहले से होल बना हुआ है, कैसा होल बना हुआ है, एक सर्कुलर होल बना हुआ है, ठीक है, पहले से सर्कुलर होल बना हुआ है। अब मान लीजिए, मान लीजिए कि आपको इस पे क्या लगाना है, स्क्रू, स्क्रू लगाना है। कैसा स्क्रू लगाना है मैं चेक करता हूं एक बारी से। मान लीजिए आपको स्क्रू लगाना है, स्क्रू, ठीक है, उस कंडीशन में आप लोग क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए कौन सा स्क्रू लगाना है आपको, वो स्क्रू लगाना है दोस्तों आपको कुछ ऐसा, ये स्क्रू जो आपको लगाना है दोस्तों आप कुछ ऐसा लगाना है। इस कंडीशन में आप जो ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं दोस्तों, जिस ऑपरेशन को परफॉर्म करवाया जाता है उसको हम लोग कहते हैं काउंटर सिंकिंग, ठीक है। अब देखिए ध्यान से दोस्तों, होता क्या है, इसमें हम लोग किस टूल का यूज करते हैं, उसमें हम लोग देखिए दोस्तों कुछ ऐसे टूल को लेकर के आते हैं। टूल को लाने के बाद से इसके सरफेस पे क्या करता है, ये कोनिकल शेप बना देता है, ऐसे ऐसे कोनिकल शेप बना देता है। अब ये कोनिकल शेप बन गया तो उसमें हम लोग क्या यूज करते हैं दोस्तों, अपना जो ये हमको फिट करना है स्क्रू, स्क्रू फिट करना है, तो उस कंडीशन में हम लोग स्क्रू को फिट कर लेते हैं। अरे नहीं, ऐसा नहीं है, सभी बहुत अच्छे बच्चे हो, क्यों नाराज होंगे आप लोगों से, ऐसा नहीं है बच्चों। यह एक ऐसी क्रिया है जिसमें ड्रिल होल को उसके सिरे से तिरछा किया जाता है। एक, एक एंड से क्या किया जाता है, थोड़ा सा तिरछा, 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 ठीक है। तिरछा मतलब कुछ ऐसे, किस लिए, स्क्रू वगैरह फिट करने के लिए, जिससे कि काउंटर सिंक पेंच या फिर और भी बहुत सारे जो होते हैं आपके इंक्लाइंड, जो आपके वो होते हैं <coughs> जो इंक्लाइंड मतलब कि जो आपको यूज करना है, स्क्रू हो गया, बहुत सारी चीजें जो होती हैं उनको यूज करने के लिए, ठीक है। हाँ हाँ, टेपर होल बोल सकते हैं, टेपर, टेपर बोरिंग नहीं, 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 ठीक है। तो इसमें जो एंगल रखा जाता है लगभग 75 से 80 डिग्री रखा जाता है। जो टेप वो हम लोग यहाँ पे टूल यूज करते हैं काउंटर सिंकिंग टूल, उसका एक लोग हम लोग एंगल सेट करते हैं, ठीक है। तो इसके बाद जो आपका वर्क पीस तैयार होगा दोस्तों, वर्क पीस तैयार होगा दोस्तों, कुछ कैसा तैयार होता है ये वर्क पीस, जैसे आपने इस पे क्या किया, इस पे आपने ऑपरेशन परफॉर्म कर लिया, अब ये वर्क पीस आप लोगों का कुछ कैसा तैयार हो जाता है, कुछ ऐसा तैयार होता है। जैसे आपको कितने हाइट तक करना है, ये वर्क पीस आपका तैयार हो गया। अब आप इसमें क्या करिए, अपना जो भी लगाना था सब लगा दीजिए, ठीक। तो ये होता है दोस्तों आपका कौन सा ऑपरेशन, काउंटर सिंकिंग। अब आगे बात आती है दोस्तों काउंटर बोरिंग की। काउंटर बोरिंग क्या होता है, काउंटर बोरिंग क्या होता है दोस्तों, बारी बारी से बताइए एक बारी से। काउंटर बोरिंग क्या होता है, काउंटर बोरिंग क्या होता है? ये सही है, ये सही क्वेश्चन लगा हमको, ये मुझे बहुत बढ़िया क्वेश्चन लगा, बहुत अच्छा। द इंडियन रिसर्च का क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा, सभी लोग पढ़ लीजिए क्वेश्चन। काउंटर बोरिंग एक ऐसी क्रिया है जिसमें पहले से किए गए होल को कुछ दूरी तक इसका व्यास बढ़ाया जाता है, कुछ दूरी तक इसका व्यास बढ़ाया जाता है जिससे कि बोल्ट जॉब की सतह में आसानी से फिट हो सके। इसके लिए काउंटर बोरिंग टूल का यूज किया जाता है। सर बात समझ में नहीं आई, कोई बात नहीं, हम बता रहे हैं, देखिए ध्यान से क्या होता है। जैसे मान लीजिए ये आपका वर्क पीस है, इस वर्क पीस में पहले से ये होल है। अब क्या करना है दोस्तों आपको, अब आपको क्या करना है, इस पे एक बोल्ट लगाना है, नट बोल्ट लगाना है, ठीक है। इसमें एक नट बोल्ट लगाना है, इसमें क्या करना है, एक नट बोल्ट लगाना है। तो उस कंडीशन में आप लोग एक टूल का यूज करते हैं, ठीक है दोस्तों। कौन सा टूल यूज करते हैं, एक टूल का यूज करते हैं जिसे हम लोग कहते हैं काउंटर बोरिंग टूल। और ये टूल आपका कुछ कैसा होता है दोस्तों, ऐसा होता है। ये टूल जो होता है दोस्तों कुछ ऐसा होता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, जितने दूरी तक आपको क्या करना है, जितने दूरी तक आपको क्या करना है, बोल्ट लगाना है, ठीक है, नट बोल्ट लगाना है, उतने दूरी क्या करता है दोस्तों, ये drilling ऑपरेशन परफॉर्म क्या करता है, बोरिंग ऑपरेशन परफॉर्म करवा देता है ऊपर की साइड में। और जब ये ऑपरेशन परफॉर्म कर देता है तो आपका जो वर्क पीस दिखने लगता है वो वर्क पीस कुछ कैसा दिखना शुरू हो जाता है, ये वर्क पीस आप लोगों का कुछ कैसा दिखना शुरू होता है, कुछ ऐसा। अब ये वर्क पीस कुछ ऐसा दिखना शुरू हो गया, ठीक। उस कंडीशन में ध्यान दीजिए मेरे दोस्तों क्या होगा उस कंडीशन में। अब सुनिए, जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पे बोल्ट लगाना है, नट बोल्ट लगाना है, तो अब क्या करेंगे आप लोग आसानी से नट बोल्ट लगा सकते हैं ऐसे। जो भी आपको नट बोल्ट यहाँ पे लगाना था आप नट बोल्ट ऐसे आराम से क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं, ठीक। तो ये होता है दोस्तों आपका कौन सा ऑपरेशन, काउंटर बोरिंग ऑपरेशन। कौन सा ऑपरेशन है, काउंटर बोरिंग, काउंटर बोरिंग, ठीक, इसे हम लोग कहते हैं काउंटर बोरिंग।
तो ये होता है दोस्तों आपका काउंटर बोरिंग। कुछ दूरी तक दोस्तों ये क्या किया जाता है, ऐसे टूल को लगा करके, टूल को लगा करके क्या किया जाता है, कुछ दूरी तक यहाँ पे बोरिंग ऑपरेशन किया जाता है, जहां पे हमको बोल्ट हेड वगैरह लगाने होते हैं, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से बात आती है दोस्तों, एक और ऑपरेशन होता है स्पॉट फेसिंग। स्पॉट फेसिंग इसमें भी कुछ अलग नहीं होता है दोस्तों, सारी चीजें सेम है। इसमें भी वाशर वगैरह लगाना या नट वगैरह लगाने तो क्या करते हैं, कुछ दूरी तक इसमें होल करते हैं, जिससे कि उसके सरफेस पे, उसके सरफेस पे हमारा नट बोल्ट का जो नट बोल्ट आता है, जैसे मान लीजिए नट बोल्ट हो गया, ठीक है आपका, ये क्या हो गया, नट बोल्ट हो गया, या इसके नीचे आपका वाशर होता है ऐसे, इसके नीचे क्या होता है, वाशर होता है, ठीक है। तो इस वाशर को सही तरीके, वाशर को नट बोल्ट को सही तरीके से फिट करने के लिए हम एक ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं स्पॉट फेसिंग। ऊपर वाले फेस पे किया जाता है केवल। फेसिंग का मतलब ही नाम लग गया कि फेसिंग मतलब कि इस, ये क्या किया जाता है, फेस पे, ठीक है। फेस तक लाने के लिए इस वाले ऑपरेशन, इसको लगाने के लिए फेस तक क्या करते हैं हम लोग, स्पॉट फेसिंग करते हैं। क्या हो गया, टेपर होल्ड आया इंक्रीज, हाँ हाँ सही बात, सही बात, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही दोस्तों। एक सबसे महत्वपूर्ण बात आती है दोस्तों, टैपिंग। टैपिंग एक जो महत्वपूर्ण ऑपरेशन होता है दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं टैपिंग। टैपिंग यहाँ पे आप लोग देखिए क्या होता है, ये हम लोग यूज करते हैं दोस्तों इंटरनल थ्रेड काटने के लिए। क्या करने के लिए, इंटरनल थ्रेड, आंतरिक चूड़ी काटने के लिए, इंटरनल थ्रेड काटने के लिए। किस पे, जो पहले से हमारा होल मौजूद है। सुनिए ध्यान से दोस्तों, मान लीजिए दोस्तों आपका पा, आपके पास में पहले से एक वर्क पीस मौजूद है, ठीक है, एक वर्क पीस आपके पास में मौजूद है। इस वर्क पीस में क्या है, होल बना हुआ है, यहाँ पे होल आपका बना हुआ है, ऐसे ये आपका कार्यखंड हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या करना है दोस्तों, इसमें क्या करना है, अंदर की तरफ में थ्रेड काटने हैं, चूड़ी काटनी है। इस सरफेस पे आपको क्या करना है, इस सरफेस पे दोस्तों आपको क्या करना है, थ्रेड बनाना है, ऐसे ऐसे थ्रेड बनाने हैं। इस सरफेस पे आपको थ्रेड बनाने हैं अंदर वाले सरफेस पे। तो इसके लिए एक ऑपरेशन एग्जिस्टेंस में लाया जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसके, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों टैपिंग। इसके लिए एक टूल यूज होता है, उस टूल को हम लोग बोलते हैं टैप टूल। एक टूल यूज में आता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, tap tool, tap tool, tap tool. ये कुछ ऐसा होता है टैप टूल प्यारे बच्चों। ये टैप टूल आपका कुछ कैसा होता है, ये टैप टूल आप लोगों का कुछ ऐसा होता है, ध्यान दीजिए यहाँ पे, ठीक है। ये टैप टूल आप लोगों का कुछ ऐसा होता है, इसे हम लोग कहते हैं टैप टूल। कौन सा टूल बोलते हैं? Tap, tap tool. अब ये होगा क्या दोस्तों, जिस जगह पे आपको क्या करना है, थ्रेड बनाने हैं, उस वाले वर्क पीस में आप लोग इसको इंसर्ट करेंगे, उस वाले वर्क पीस में आप लोग इसको इंसर्ट करेंगे। जैसे इंसर्ट करेंगे क्या करेगा ये, क्या करेगा, घूम घूम के, घूम घूम के, घूम घूम के डांस कर करके क्या करेगा, इस सरफेस पे अंदर की ओर में थ्रेड काट देगा। अगर इसको आपको प्रैक्टिकल करना है तो घर पे जो आपके छीलन रखी हुई है, आलू छीलने के लिए छीलन है ना, उस छीलन को उठाइए और आलू में क्या करिए दोस्तों, आलू में डाल करके उसको घुमाना शुरू करिए। आलू में डाल करके घुमाना शुरू करिए, देखेंगे अंदर की सरफेस में आपको कुछ थ्रेडेड पोर्शन दिखेगा, लेकिन मम्मी से बच करके, अन्यथा मम्मी देखेंगी तो बढ़िया वाली पिटाई होगी, ठीक है। मम्मी से बचा करके वो प्रैक्टिकल करिए। उसमें क्या करिए, आलू में आप लोग उस छीलन को डालिए और घुमाइए, घुमाते रहिए, घुमाते रहिए, घुमाते रहिए। उसके बाद देखिए जब आलू वाली सरफेस आपको दिखेगी दोस्तों, कैसी दिखेगी, आलू वाली सरफेस आपको ऐसे दिखना शुरू हो जाएगी, ठीक। इसी को हम लोग बोलते हैं टैपिंग। कौन सा बोलते हैं? टैपिंग। ये कौन सा क्या चीज बन गया आपका, इंटरनल थ्रेड, आंतरिक थ्रेड। अब ये बनाया क्यों जाता है आंतरिक थ्रेड? मान लीजिए आपको कोई नट बोल्ट लगाना है अंदर की सरफेस पे या स्क्रू टाइट करना है, तो उसके लिए टैपिंग ऑपरेशन की जाती है, जिसे हम कहते हैं इंटरनल टैपिंग। एक्सटर्नल थ्रेड क्या मतलब, कुछ खा वाली हो क्या इंडियन रिसर्च, मतलब कुछ अलग ही चल रहा है दुनिया तुम्हारा। हर चीज का बिल्कुल उल्टा उल्टा इसके पास में सोल्यूशन रहता है, पता नहीं क्या ही सोच, क्या ही चल रहा है इसके मन में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों क्या होती है टैपिंग, इसका डेफिनेशन देख लीजिए। टैप टूल का प्रयोग किसी कार्यखंड में आंतरिक चूड़ियां काटने के लिए किया जाता है, ठीक। टैपिंग की क्रिया हाथ द्वारा या खराद मशीन के द्वारा की जाती है, लेथ मशीन पे भी की जाती है या इसके द्वारा भी की जाती है, टैप के द्वारा भी। एक विशेष टैपिंग अटैचमेंट को Drilling machine पर लगाकर, ड्रिल मशीन पर लगाकर टैपिंग की क्रिया की जाती है। सुनिए ध्यान से, जो ये टूल आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, इस टूल को अब क्या करेंगे आप लोग, स्पिंडल में माउंट कर देंगे, जो होल बना हुआ है उस होल में डालेंगे, आंतरिक सरफेस पे थ्रेड बन जाएगा, ठीक है। तो इसी को हम लोग कहते हैं टैपिंग। अब बात आती है दोस्तों आपके ड्रिल के प्रकार की। ड्रिल कितने प्रकार के होते हैं, तो सबसे पहले जो बात आती है दोस्तों फ्लैट ड्रिल की। फ्लैट ड्रिल, ये फ्लैट ड्रिल दोस्तों आपका कुछ ऐसा दिखता है, ध्यान से देखिए, जो फ्लैट ड्रिल होता है ये कुछ ऐसा दिखता है। अगर बात करें इसके डायामीटर की, जो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है ना, ये जो है दोस्तों आपका इसका डायामीटर ये बत्तीस एम एम है, बत्तीस एम एम वाला है, थर्टी टू एम एम का। मतलब कि अगर इसको हम किसी वर्क पीस में डाल करके क्या करें, घुमाते जाएं, हाथ से घुमाते जाएं, घुमाते जाएं, घुमाते जाएं, तो बत्तीस एम एम का होल पैदा करेगा ये, ठीक। पहला हो गया ये। दूसरा बात आता है दोस्तों स्ट्रेट फ्लूइड ड्रिल की। कौन सा drill? Straight fluid drill, straight fluid drill, इसे हम लोग कहते हैं स्ट्रेट फ्लूइड ड्रिल। दूसरा अगला होता है दोस्तों ट्विस्ट ड्रिल। ध्यान से सुनिए, ये जो आपका स्ट्रेट फ्लूइड ड्रिल होता है दोस्तों, इसका एक पार्ट होता है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसी का एक पार्ट होता है। बस अंतर क्या होता है, ये जो आपको यहाँ पे फ्लूइड्स दिख रहे हैं बहुत पास पास दिख रहे हैं, इसके केस में क्या होता है थोड़ा सा दूर दूर होता है। इसके केस में देखिए पास पास दिख रहे हैं, इसके स्ट्रेट फ्लूइड के केस में दूर दूर होता है। ट्विस्ट ड्रिल में क्या होता है, बहुत ही पास पास होता है ट्विस्ट ड्रिल में। अगर इसका आपको एप्लीकेशन लिखना है तो एप्लीकेशन लिख लीजिए। सबसे ज्यादा कौन यूज करता है इसको, इसका जो सबसे ज्यादा यूज करते हैं जो आपका फ्लैट ड्रिल है, ये यूज करते हैं बढ़ई, कारपेंटर। इसका सबसे ज्यादा बढ़ई यूज करते हैं, किस लिए, लकड़ी में, लकड़ी में छेद करने के लिए, होल करने के लिए, ठीक है, होल करने के लिए। बात क्लियर है इतनी? हाँ, इसी का तो मैं वेट कर रहा था, इसी का तो मैं वेट कर रहा था। ये रहा इसका चित्र, सचित्र वर्णन, ठीक। तो सुनिए ध्यान से दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हम लोग ट्विस्ट ड्रिल की। ट्विस्ट ड्रिल क्या होता है? ट्विस्ट ड्रिल जो ये दिख रहा है ड्रिल दोस्तों आपका, यही होता है ट्विस्ट ड्रिल। इसका जनरल डायग्राम अगर आप लोग देखेंगे दोस्तों तो कुछ कैसा दिखता है, ये देखिए ध्यान से, ये कुछ ऐसा दिखता है, कुछ आप लोगों का ट्विस्ट ड्रिल ऐसा दिखता है। जो यहाँ पे डायग्राम है दोस्तों बिल्कुल ऐसा दिखता है ये, ठीक है। <laughs> या तो ये भोला बच्चा है या तो बहुत ही होशियार बच्चा है, ठीक है। चलो देखो इधर ध्यान दीजिए, ट्विस्ट ड्रिल की बात करें दोस्तों तो ट्विस्ट ड्रिल आप लोगों का देखिए यहाँ पे इसका सबसे पहले जो पार्ट होता है उसको हम लोग कहते हैं सैंक। क्या बोलते हैं इस पार्ट को हम लोग कहते हैं सैंक। ये सैंक क्या होता है दोस्तों, आपका जो सैंक होता है किसमें माउंट किया जाता है, ये ये आपका माउंट किया जाता है चक में। किसमें माउंट होता है? चक में।
ठीक, उसके बाद क्या लगा होता है, नेक। उसके बाद क्या होती है दोस्तों, नेक होती है, नेक, नेक होती है, नेक, नेक। ये नेक क्या करती है दोस्तों, इसके एक पहले यहाँ पे एक और चीज लगा होता है जिसे हम लोग कहते हैं टैंग। यहाँ पे एक और चीज होती है जिसे हम लोग कहते हैं टैंग। ये टैंग क्या होती है, और भी ज्यादा ग्रिपिंग को मजबूत करने के लिए, सैंक के ग्रिपिंग को मजबूत करने के लिए यहाँ पे टैंग लगाया जाता है। फिर यहाँ पे होता है दोस्तों आपका नेक। इस, इस नेक का काम क्या होता है, इस नेक का काम होता है इस फ्लूट वाले एरिया को, इस पूरे फ्लूट वाले एरिया को, जो आगे आपका ऐसे फ्लूट वाला एरिया दोस्तों, जो आपका फ्लूट वाला एरिया है, ठीक है, ये जो फ्लूट वाला एरिया है, इस फ्लूट वाले एरिया को क्या करने के लिए, इस फ्लूट वाले एरिया को, इस फ्लूट वाले एरिया को क्या करने के लिए, इस फ्लूट वाले एरिया को दोस्तों इस सैंक से दूर करने के लिए, यानी कि अलग करने के लिए क्या लगा होता है, नेक लगा होता है। यहाँ पे नेक का काम क्या होता है, फ्लूट वाले एरिया, बॉडी को लिख लीजिए ऐसे, बॉडी को सैंक से अलग करने वाला, सैंक से अलग करना, अलग करने वाला, ठीक है, अलग करने वाला, ठीक। अब ध्यान दीजिए दोस्तों बारी बारी से, इसमें इतने पोर्शन को देखिए ध्यान से, इस पोर्शन को हम लोग पूरी बॉडी बोलते हैं। ये जो आपको ऊपर वाला पोर्शन दिख रहा है इसको कहते हैं हम लोग बॉडी। कौन सा डी, बॉडी। ये जो आपको दिख रहे हैं दोस्तों, ये जो आपको दिख रहे हैं उभार, ये जो दिख रहे हैं दोस्तों आपको, ये जो आपको दिख रहे हैं इसको हम लोग कहते हैं लैंड। इसको क्या बोलते हैं, लैंड बोलते हैं, लैंड। इसे हम लोग कहते हैं लैंड। और ये जो बीच बीच में आपको जगह दिख रही है, बीच बीच में ऐसे जगह दिख रही है ना, स्पेस, ये जगह, ये वाली जगह, इसको हम लोग कहते हैं फ्लूट। क्या बोलते हैं, फ्लूट बोलते हैं, फ्लूट। इसको कहते हैं फ्लूट। एक सेकंड, एक सेकंड, ये नहीं दिख रहा क्या? इसको ही जूम करें तभी दिखेगा। ये चीज नहीं दिख रहा है क्या? ये जो बना रहे हैं हम, ये चीज दिखाएंगे तभी दिखेगा। एक बार इसको देख लीजिए फिर मैं बता दे रहा हूँ, उसको भी टेंशन मत लीजिए, ठीक है। इसको समझ लीजिए, उसके बाद बता रहे हैं सारी चीजें। इसको कहते हैं हम लोग फ्लूट। फ्लूट से क्या होता है, एक बच्चे ने लिखा है बहुत बढ़िया, इससे निकलता है चिप बाहर, इससे होकर के निकलता है चिप बाहर, ठीक। उसके बाद ध्यान से सुनिए दोस्तों, ये जो चीज होता है इसको हम लोग कहते हैं कटिंग एज। इन सबको हम क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं कटिंग एज। कटिंग एज का मतलब क्या हो गया, ये जो ड्रिल टूल में जब जाएगा तो क्या करेगा, कटिंग एक्शन परफॉर्म करेगा। कटिंग एज जो दिख रहा है ये जब ड्रिल टूल में जाएगा तो कटिंग एक्शन परफॉर्म करेगा।
ठीक है। अब सुनिए ध्यान से दोस्तों, अब मैं क्या कर रहा हूं, इस डायग्राम को थोड़ा सा आप लोगों को यहां से रख रहा हूं, मैं किसको, नवीन को बैठा रहा हूं, प्यार से नवीन को बैठा रहा हूं, और मैं नवीन से बोल रहा हूं कि सामने से देखो। नवीन से कह रहा हूं कि सामने से देखो, तो सामने से देख रहा है तो कुछ कैसा उसको दिख रहा है। जब वो सामने से दिख देख रहा है तो कुछ कैसा उसको दिख रहा है दोस्तों, सामने से देखने पर उसको कुछ ऐसा दिख रहा है, सामने से देखने पे कुछ दोस्तों कैसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है उसको। जब वो सामने से देख रहा है दोस्तों तो कुछ ऐसा दिख रहा है, क्यों? क्योंकि ये वाला सरफेस क्या है उसको छोटा दिखेगा, ये वाली सरफेस क्या होगी, पूरी की पूरी भरी दिखेगी। तो ये जो दोस्तों बीच में क्लियरेंस होता है इसको हम लोग कहते हैं बॉडी क्लियरेंस। इस क्लियरेंस को हम लोग कहते हैं बॉडी क्लियरेंस। बॉडी क्लियरेंस कितना हम लोग क्लियरेंस दिए हुए हैं, ठीक है। क्लियरेंस क्यों देते हैं, ताकि जब ये एज हमारा क्या हो, टू इसके वर्कपीस में कांटेक्ट में आए तो यहाँ पे रबिंग ना हो, ठीक है, रबिंग ना हो, कटिंग एज हमारा खराब ना हो। हाँ, एंगल 118 डिग्री रखते हैं, सब बताएंगे प्यारे दोस्त, फिक्र मत करिए, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों एक चीज और होता है, इसको हम लोग कहते हैं, इस वाले जोन को दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, अगर ऐसे एक लाइन हम लोग यहाँ पे प्लॉट कर लें, एक लाइन प्लॉट कर लें, तो इस पूरे को हम लोग कहते हैं चीजल का एज एंगल। इसको हम लोग कहते हैं, यहाँ देखिए, इस चीज को हम लोग कहते हैं चीजल का एज एंगल, और ये चीज जो होता है दोस्तों इतना हम लोग कहते हैं चीजल एंगल, ठीक। ये जो होता है दोस्तों इसको हम लोग कहते हैं लैंड, यही लैंड है दोस्तों आपका, ये दोनों ये फ्लूइड्स लिया गया है, किसी कोई एक फ्लूइड्स, इसको हम कहते हैं लैंड। जो डायामीटर हमने छोड़ रखा है उसको हम लोग कहते हैं क्लियरेंस डायामीटर। अब देखिए ध्यान से, एक और डायग्राम मैं आपको इसका बता रहा हूं जहां से आप कुछ चीजें और क्लियर कर सकते हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पे, इधर देखिए, इधर देखिए। कई बच्चे कह रहे हैं कि सर ये एंगल कितना होता है, तो वो एंगल जो रखा जाता है दोस्तों ऑन एन एवरेज, ये जो आपको यहाँ पे एंगल दिख रहा है ना, ये एंगल, इस एंगल को रखा जाता है 118 डिग्री। कितना रखा जाता है? 118 डिग्री का एंगल रखा जाता है, ठीक है, 118 डिग्री का। तो ये कुछ चीजें हैं दोस्तों जो आप लोग जानते रहिएगा, डायग्राम जरूर बनाइएगा। किसके रिगार्डिंग? ट्विस्ट ड्रिल के रिगार्डिंग, ठीक है। अरे इतनी बातें सबको क्लियर है क्या? एक बार सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे यार, क्या इतनी बातें सबको क्लियर है? उसके बाद हम आगे बढ़ें। डायग्राम देखना है तो डायग्राम भी दिखा दे रहे हैं आपको।
इस पे लिख दिया है मैंने, ये चीज जूम करेंगे तो फट जाएगा, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों आपका जो मैंने डिस्कस किया आज, आज के लिए आप लोगों के साथ में क्या था, एक बार से हम इसको बता देते हैं आपको। जो आज हमने डिस्कस किया वो था आप लोगों का चैप्टर नंबर फोर, जिसे हम लोग कहते हैं drilling. जो चैप्टर नंबर फोर था दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों का चैप्टर नंबर फोर खत्म हो जा रहा है। कुछ चीजें और है दोस्तों जो मैं बता दूं आपको, जैसे टूल होल्डिंग डिवाइस की बात आती है, टूल होल्डिंग डिवाइस या ड्रिल को होल्ड करने के लिए क्या यूज करते हैं दोस्तों हम लोग, चक। चक को बार, चक के बारे में आपको पता ही है चक क्या होता है, यहाँ पे कॉलेट का यूज करते हैं। ये सारी चीजें आप लोगों को पता है दोस्तों। फिर आप टाइप्स ऑफ रीमर, ये आप, आप, आपके कोर्स स्ट्रक्चर में नहीं है दोस्तों टाइप्स ऑफ रीमर के बारे में, ठीक है। जब होगा तो मैं पढ़ा दूंगा इसको, होता तो पढ़ा देते डेफिनेटली। तो ये था दोस्तों आपका चैप्टर नंबर फोर जो अब कंप्लीट हो गया है। अब इसमें हमारी बारी आती है किसकी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। उसके बाद कराएंगे इसका रिवीजन पांच मिनट में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, पहले क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद इसका कराते हैं आप लोगों के साथ में रिवीजन। तो इसमें सबसे पहले जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन की बात आती है, सबसे पहला, सबसे पहला क्वेश्चन यही है दोस्तों, क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ drilling. ये एक बार पूछा हुआ है दोस्तों आपके पेपर में, क्लासिफिकेशन ऑफ drilling. बिल्कुल भाई बिल्कुल बताएंगे, बेफिक्र रहिए आप, ठीक है। हर दिन बताते हैं तो आज क्यों नहीं बताएंगे। सेकंड क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन की, अच्छा इसको हमने कितने तरह से क्लासीफाई किया था, फटाफट बताते चलिए, इसी वक्त रिवीजन हो जाए। यहाँ पे कितने तरह से हमने क्लासीफाई किया था, दो तरह से। एक क्या था दोस्तों आपका पोर्टेबल, एक था फिक्स। पोर्टेबल कितने प्रकार की, पांच प्रकार की, हैंड, रैचेट एंड ब्रेस, कौन सा ब्रेस्ट, उसके अलावा क्या था दोस्तों आपका, उसके अलावा न्यूमेटिक, और न्यूमेटिक के अलावा कौन था दोस्तों आपका, बताइए बताइए फटाफट से। हैंड कितने तरह की हो गई, चार पांच हो गई है। उसके बाद दूसरा हमने क्लासीफाई किया था दोस्तों, कौन सा था आपका, फिक्स्ड वाला, जिसमें हमने पढ़ा दोस्तों पहले पहले क्या पढ़ा हमने, सेंसिटिव वाला हो गया, पिलर हो गया, रेडियल हो गया, और, और बताइए फटाफट से। अगला देखिए दोस्तों, सेकंड नंबर बात करें क्वेश्चन की, क्या बन सकता है इसमें, किसी एक, किसी एक फिक्स्ड Drilling machine का वर्णन, फिक्स्ड Drilling machine का वर्णन कीजिए, मशीन का वर्णन कीजिए। तो अब आप वर्णन कर सकते हैं ना, वर्णन करें। ये हो गया। तीसरा क्वेश्चन आपसे क्या पूछ सकता है इस चैप्टर में, तीसरा क्वेश्चन देखिए, ज्यादा क्वेश्चन इससे बनते नहीं है तो उतने क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिए जो मैं बता रहा हूं। थर्ड क्वेश्चन जो आप लोगों का है, थर्ड क्वेश्चन ये है दोस्तों कि ये थर्ड क्वेश्चन ये है कि वेरियस ऑपरेशन, विभिन्न ऑपरेशन क्या है इस पे drilling पे, जो मैंने आपको ऑपरेशंस बताए, वेरियस ऑपरेशंस ऑन drilling, बताइए भिन्न भिन्न ऑपरेशन कौन कौन से हैं। और एक चीज याद रखिएगा, कभी अगर पूछ लिया, मैं इसको लीस्ट प्रोबेबिलिटी में लेके चल रहा हूं, type of drill, type of drill and nomenclature, nomenclature जो नामकरण पद्धति हमने देखा है ट्विस्ट ड्रिल का, वो चीज, ठीक है। इसको दोस्तों हम लीस्ट प्रोबेबिलिटी में लेके चलेंगे, किसमें लेके चलेंगे, लीस्ट प्रोबेबिलिटी में, लीस्ट, ठीक है, प्रोबेबिलिटी। तो ये चार क्वेश्चन है दोस्तों टोटल इस चैप्टर से जो आपसे पूछे जा सकते हैं, जिसमें आपका पहला दूसरा क्वेश्चन तो कॉमन है। अब सुनिए, दस मिनट अपनी निगाह को, अपनी नजर को क्या करिए, सामने की तरफ केंद्रित करिए, पूरा रिवीजन करते हैं दस मिनट के अंदर, फटाफट से आ जाओ इधर। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको, drilling. Drilling एक ऐसा ऑपरेशन है जिसके द्वारा किसी भी वर्कपीस में सर्कुलर होल बनाए जाते हैं। ये होल कैसे हो सकते हैं, आर पार हो सकते हैं, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं। ये होल आपके ब्लाइंड हो सकते हैं कि कुछ दूरी तक इसमें वर्कपीस में छेद किया गया हो, ये हो गया। या ये होल आपके कैसे हो सकते हैं दोस्तों, टेपर हो सकते हैं। ये होल्स आपके कैसे हो सकते हैं, टेपर होल हो सकते हैं, टेपर होल, ठीक। Drilling ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, ड्रिल टूल का यूज करते हैं। ये drilling ऑपरेशन दो मशीन पे परफॉर्म किया जा सकता है, एक Drilling machine और एक लेथ मशीन। लेथ मशीन के कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, वर्कपीस को हम क्या करते हैं, चक में बांध देते हैं और ड्रिल टूल को क्या करते हैं, टेल स्टॉक में लगा करके, ड्रिल टूल को किसमें लगा करके, टेल स्टॉक में, टेल स्टॉक में लगा करके क्या करते हैं, इसको मूव करवाते हैं, जिससे क्या करता है, ये वर्कपीस में घुस करके क्या करता है, Drilling ऑपरेशन परफॉर्म करता है, ठीक। हो गया ये प्रोसेस। अगली बात आती है दोस्तों प्रिंसिपल ऑफ drilling. कुछ भी अलग नहीं है इसमें। होता क्या है, जो इसके नीचे का पॉइंट होता है जिसे हम लोग कहते हैं नोज बिंदु, वो सबसे पहले क्या करता है, वर्कपीस पे कांटेक्ट में आता है। उसके बाद क्या करता है, वर्कपीस पे बहुत ज्यादा फोर्स पैदा होता है, लगातार क्या करता है, कटिंग एक्शन परफॉर्म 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 करता है, ठीक। ये हो गया। अगली बात आती है क्लासिफिकेशन की। दो तरह से हमने क्लासीफाई किया दोस्तों। पहला क्लासिफिकेशन क्या था, पोर्टेबल, दूसरा था फिक्स्ड। पोर्टेबल में बात करें दोस्तों कि मशीन को एक जगह से उठा करके हम दूसरी जगह पे ले जाते हैं, क्या करने के लिए, ऑपरेशन को परफॉर्म करवाने के लिए, Drilling ऑपरेशन को। जैसे कि आपका इलेक्ट्रिक Drilling machine हो गया, हैंड Drilling machine हो गया, ब्रेस्ट Drilling machine हो गया, रैचेट वाला Drilling machine हो गया, ये सारी किसमें आती हैं आपकी पोर्टेबल Drilling machine में, ठीक। ये आपका कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों ब्रेस्ट Drilling machine, ध्यान दीजिए यहाँ पे।
ब्रेस्ट Drilling machine कुछ ऐसा दिखता है, हैंड ऑपरेटेड दोस्तों आपका कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। उसके बाद बात आती है इलेक्ट्रिक Drilling machine कुछ ऐसी दिखती है, रैचेट ब्रेस आपका ऐसा दिखता है, न्यूमेटिक दोस्तों ऐसी दिखती है, ठीक। बात करें दोस्तों फिक्स्ड Drilling machine की, इसमें क्या होता है, हमारा वर्क पीस हम लेके जाते हैं क्या करने के लिए, drilling ऑपरेशन को परफॉर्म करवाने के लिए। हमारा जो क्या होता है मशीन होता है वो एक जगह पे फिक्स होता है, मशीन एक जगह पे फिक्स होता है, हम वर्क पीस को लेकर के जाते हैं ऑपरेशन को परफॉर्म करवाने के लिए। तो इस मशीन को हम लोग कहते हैं फिक्स्ड Drilling machine. ये छह प्रकार की होती है। सबसे पहले आती है बेंच बेंच Drilling machine, दूसरा बात आता है दोस्तों आपका पिलर टाइप Drilling machine, तीसरा होता है आपका गैंग Drilling machine, चौथा होता है मल्टी स्पिंडल, पांचवा होता है रेडियल, छठवां होता है कॉलम एंड कॉलम टाइप, ठीक। आप सुनिए ध्यान से, बात करें यहाँ पे बेंच सेंसिटिव Drilling machine की, तो ये मशीन दोस्तों आपका कुछ कैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है। इसमें सबसे नीचे क्या होता है, आपका बेस होता है, इसके एक साइड में क्या लगा होता है, कॉलम। ये बेस क्या होता है, कास्ट आयरन का बना होता है, इस साइड में कॉलम लगा होता है। इस कॉलम पे दोस्तों आपका क्या होता है, टेबल लगा होता है, ठीक है। कॉलम पे टेबल होता है, उस टेबल को फिक्स करने के लिए क्या लगा होता है, एक हैंडल लगा होता है। इसके सबसे ऊपरी वाले पार्ट में, कॉलम के ऊपरी पार्ट में पूरा का पूरा ड्राइव मैकेनिज्म लगा होता है, पूरा का पूरा ड्राइव मैकेनिज्म लगा होता है। इसके एक सिरे पे बगल में क्या होता है, मोटर होता है, जिसके ऊपर क्या करते हैं हम लोग, स्टेप्ड पुली लगाते हैं। इस स्टेप्ड पुली से एक पट्टा जुड़ा होता है जो कि दूसरे ड्रिवन पुली पे जाता है। ड्रिवन स्टेप्ड पुली किस पट्टे से, बी बेल्ट से। और क्या होता है दोस्तों, जो आपका ड्रिवन पुली होता है उससे जुड़ा होता है आपका स्पिंडल, स्पिंडल के नीचे लगा होता है चक, चक के नीचे लगा होता है आपका टूल, ठीक है। जब ये हम मोटर को ऑन करते हैं तो ये स्टेप्ड पुली क्या करती है, स्पिंडल को घुमाती है। स्पिंडल को जब घुमा रही है तो होता क्या है, हमारा चक घूमता है, जिससे कि हमारा drilling ऑपरेशन परफॉर्म होता है। यहाँ पे एक हैंडल लगा हुआ है दोस्तों, इस हैंडल का मदद काम क्या होता है, जो भी ऑपरेटर यहाँ पे काम कर रहा होता है उसको उसको क्या करना होता है, टूल को ऊपर नीचे मूव करवाना होता है, उसको ये फील करने के लिए क्या ये drilling ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। ये हो गया दोस्तों आपका सेंसिटिव Drilling machine. ठीक इसी का दोस्तों क्या होता है आपका बिल्कुल सेम कट कॉपी पेस्ट, लेकिन इसकी हाइट क्या होती है, लंबी होती है। वो 10 mm तक का drilling ऑपरेशन परफॉर्म करता है। ये दोस्तों आपका 25 से 30 mm तक का drilling ऑपरेशन परफॉर्म करता है। बड़े कार्यखंड के लिए इसको यूज किया जाता है। हाइट इसकी लंबी होती है, बाकी सारी मैकेनिज्म सेम, ठीक। फिर उसके बाद बात आती है दोस्तों कौन कौन से इसके स्पेसिफिकेशन है। स्पेसिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो सारी चीजें मैंने आपको बताई क्या है। पहला है ड्रिल के केंद्र से कॉलम तक की दूरी, कॉलम के स्तंभ की दूरी। दूसरा है आपका मेज के ऊपरी सतह से स्पिंडल के निचले सिरे की दूरी। तीसरा है पकड़े जाने वाले drilling टूल का व्यास कितना है, स्पिंडल की मैक्सिमम और मिनिमम पोजीशन क्या है, रेडियल Drilling machine में उसके आर्म की लंबाई क्या है। सर ये चीज हमको नहीं बताया है, आप ध्यान दीजिए। रेडियल Drilling machine दोस्तों आपका कुछ कैसा दिखता है, रेडियल Drilling machine कुछ ऐसा होता है।
रेडियल Drilling machine दोस्तों आपका कुछ ऐसा होता है, इसमें जो टूल माउंटेड होता है दोस्तों एक आर्म में माउंटेड होता है। टूल क्या होता है, यहाँ पे ये आर्म हो गया, ये आर्म हो गया, बाकी सारी मैकेनिज्म सेम है दोस्तों, बाकी सारी चीजें सेम है। आप लोग इसका डायग्राम अगर बनाना होगा तो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सब कुछ सेम रहता है। यहाँ पे क्या होता है, एक आर्म लगा करके, एक भुजा लगा करके क्या करते हैं, कुछ दूरी पे हम लोग टूल को लगाते हैं, बाकी टेबल वगैरह सारा चीज सेम रहता है। इसे हम लोग कहते हैं रेडियल Drilling machine, ठीक है। तो ये हो गया रेडियल Drilling machine के केस में क्या होती है, भुजा की लंबाई कितनी है, कितनी दूरी पे हमने टूल को माउंट कराया है, ठीक है, ये हो गया आपका। उसके बाद देखिए दोस्तों स्पिंडल की गतियों की परास क्या है, रेंज क्या है, मोटर मेज का व्यास कितना है, मोटर की हार्स पावर कितनी है, मशीन का संपूर्ण भार कितना है, कितना एरिया वो कवर कर रहा है, ये हो गई इसकी। इसमें बात करें इसमें कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है, drilling हो गया, drilling के लिए हम टूल यूज करते हैं ड्रिल टूल का, ये क्या करता है, सर्कुलर होल बनाता है। अगला ऑपरेशन आता है आपका बोरिंग। बोरिंग क्या करता है, पहले से बने हुए होल को और ज्यादा बड़ा करने के लिए और एक साइज में लाने के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, बोरिंग यूज करते हैं। बात करें दोस्तों अगर रीमिंग की, तो रीमिंग के केस में हम लोग क्या करते हैं, बहुत ही माइक्रो होल कट करने के लिए, जैसे होल पहले से कट है उसको बहुत ही माइक्रो होल कट करने के लिए और सरफेस को फिनिश करने के लिए किसका यूज करते हैं, रीमिंग का यूज करते हैं। रीमिंग के लिए जो टूल यूज करते हैं उसे रीमर कहते हैं, और रीमर आपका कुछ कैसा दिखता है दोस्तों, रीमर कुछ ऐसा दिखता है। फिर बात आती है काउंटर सिंकिंग की। काउंटर सिंकिंग ऑपरेशन में हम क्या करते हैं, जो पहले से हमारा होल कट गया है उसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ऊपर में टेपर देने के लिए, क्यों, ऊपर में हमको स्क्रू सेट करना है, स्क्रू को फिट करना है, तो उस कंडीशन में टेपर देने के लिए जो यहाँ पे हम लोग होल बनाते हैं उस होल को हम लोग कहते हैं counter sinking operation, counter sinking operation, ठीक है। उसके बाद देखिए ध्यान से दोस्तों इसमें क्या किया जाता है, यहाँ पे काउंटर सिंकिंग ऑपरेशन परफॉर्म किया गया, उसके बाद यहाँ पे स्क्रू वगैरह लगाना, तो स्क्रू वगैरह को हम इसमें आसानी से लगा सकते हैं। ये आपका क्या है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे बना लीजिए, इसको हम लोग कहते हैं स्क्रू। ये दोस्तों आपका वर्क पीस, वर्क पीस, ठीक, ये हो गया ये वाला ऑपरेशन। फिर काउंटर बोरिंग की बात करें, अगर हमको नट बोल्ट लगाना है तो उस कंडीशन में ऊपर के सरफेस में फ्लैट, फ्लैट वो जो आप फ्लैट होते हैं वो वाला फ्लैट नहीं, फ्लैट मार्ग बनाने के लिए काउंटर बोरिंग ऑपरेशन किया जाता है। तो फ्लैट वे बनाने के लिए इस तरह से कुछ काउंटर बोरिंग ऑपरेशन किया जाता है, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं कटिंग एज, इसे कहते हैं कटिंग एज। यही कटिंग एज क्या करती है, कटिंग एक्शन परफॉर्म करती है। कटिंग करने के बाद से दोस्तों जो आपका वर्क पीस आगे तैयार होता है कुछ ऐसा दिखता है। अब इसमें हमने क्या किया, इस बोल्ट को लगा दिया, बोल्ट प्लस नट को हमने लगा दिया, ठीक है। तो इसको कहते हैं हम लोग काउंटर बोरिंग ऑपरेशन। फिर उसके बाद बात आती है दोस्तों कि स्पॉट फेसिंग क्या होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया कि हेड फेस पे करने के लिए, इंटरनल थ्रेड बनाने के लिए टैपिंग ऑपरेशन की जाती है, पहले से होल बने हुए में, ठीक है। कुछ ऐसा डायग्राम आपका होगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। फिर ये टाइप्स ऑफ ड्रिल तीन तरह के, flat, straight flute, twist drill, ये इसके कुछ नॉमेनक्लेचर हैं। तो यहाँ पे दोस्तों खत्म होता है आपका जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर फोर। बाकी जो क्लास की अगली अपडेट है दोस्तों, class number fifth, class fifth यानी कि चैप्टर नंबर बोरिंग। इसमें दोस्तों आपका दो चैप्टर चलेगा क्लास फिफ्थ में, बोरिंग प्लस शेपिंग प्लेनिंग, क्योंकि बोरिंग बहुत बड़ा टॉपिक है नहीं, तो शेपिंग और प्लेनिंग इसके साथ में चलेगा, ठीक है, शेपिंग और प्लेनिंग इसके साथ में चलेगा। तो इस क्लास को आप लोग मिस नहीं करेंगे, ये आपके एग्जाम में आता है। बात करें इसके वेटेज की दोस्तों, तो टेन मार्क का आता है, लगभग लगभग टेन मार्क्स, ठीक है, दोनों। और ये जो आप अभी मैंने पढ़ाया तो ये भी आपका पाँच नंबर का आपके एग्जाम में आता ही आता है, ठीक। क्या इतनी बातें सबको क्लियर है? एक बार इसे सब लोग बताएंगे, क्या इतनी बातें सबको क्लियर है दोस्तों? ठीक। ये क्लास जो आपकी चलेगी दोस्तों, ये क्लास चलेगी आपकी, आज कितना डेट तारीख है, तो आज है, आज है कितना तारीख, सोलह। ये क्लास अगली चलेगी आपकी अट्ठारह तारीख को, अट्ठारह बारह दो हज़ार तेईस। चैप्टर नंबर फाइव और चैप्टर नंबर सिक्स, इसमें क्या होगा, चैप्टर फिफ्थ प्लस सिक्स्थ, ये दोनों कंप्लीट होंगे, ठीक है, अट्ठारह तारीख को। और कल सुबह के लिए बात करें दोस्तों, जो टुमारो वाली आपकी क्लास है, टुमारो यानी कल वाला जो है, कल सुबह, कल सुबह सात बजे जुड़ना नहीं भूलेंगे। महा महामंत्र जो आपका सब्जेक्ट है दोस्तों, थ्योरी ऑफ मशीन। जो बच्चे हमारे साथ में पहले से जुड़े हुए उनको पता होगा कि थ्योरी ऑफ मशीन किस वे में कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो कल सुबह में जो आपकी क्लास चलेगी सात बजे थ्योरी ऑफ मशीन की, जिसमें हम कवर करेंगे दोस्तों पहला चैप्टर जिसका नाम है सिंपल मैकेनिज्म, सिंपल मैकेनिज्म, ठीक है, प्लस पी वाई क्यू। तो कल सुबह की ये क्लास की अपडेट है। बाकी परसों जो आपका क्लास चलेगा वो ये वाला है, ठीक है दोस्तों। तो कल सुबह में जुड़ना नहीं भूलेंगे। अरे शिवम कहाँ रह गया था आज, शिवम कहाँ रह गया था आज, इतनी लेट आया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो दोस्तों आप लोगों से बस एक रिक्वेस्ट है कि इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ में शेयर करें, जिससे कि और भी जो प्यारे दोस्त हैं उनको भी मदद मिल सके, क्योंकि अब एग्जामिनेशंस आ गए हैं तो उनकी भी पढ़ाई अच्छे से हो सके। और अपने इस परिवार को थोड़ा सा और बड़ा कीजिए, क्योंकि अब आपकी, अब आपके सहयोग से ही ये परिवार और आगे जा सकता है। तो हम लोगों का एक टारगेट है जो आपकी हेल्प से ही वो अचीव हो सकता है, तो आप समझ ही रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों के साथ में और पढ़ाई करते रहिए। बस टेंशन नहीं लेना है आपको, फिक्र करने की कोई आवश्यकता नहीं। यहाँ पे बिठाइए, ठीक है, सीधा पेपर में जाइए, आप लोग करके आइए, यहाँ पे बैठाए रहिए सारी चीज़ें, ठीक है। नवीन आपको ऑफिशियल नंबर मिला हुआ है, ठीक है, आप जाइए, आपको कितनी बार सर ने बताया भी है ऑफिशियल नंबर। अगर आपको आना है, सच में मिलना है तो ऑफिशियल नंबर उठाइए सर का, वहाँ पे कॉल कीजिए। अब ऐसे चलती क्लास में थोड़े किसी का नंबर दे सकते हैं यहाँ पे, ठीक। आप इतने दिन बहुत इतने दिन से कह रहे हैं, अगर आपको सच में मिलना है तो आप आइए मिलने, हम लोग मोस्ट welcome करते हैं आपका। लेकिन आप एक बार इन्फॉर्म कीजिए कि कब आ रहे हैं, आपको ऑफिशियल नंबर वहाँ पे प्रोवाइड किया गया है सर का, आप कॉल कीजिए, बताइए कि मैं यहाँ से हूँ, आना चाहता हूँ, ठीक। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं फिर, फिर मिलते हैं कल। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और जो चीज़ मैंने आपको पढ़ाया उसको डेफिनेटली आप लोग रिवाइज करते रहिए, ठीक है, क्योंकि रिवीजन ही एक मंत्र है, रिवीजन ही एक मंत्र है आपके एग्जाम में आपके पेपर को फोड़ने का, ठीक है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, आप क्या करेंगे, खूब रिवीजन करेंगे, रिवीजन, रिवीजन जितना हो सकेगा उतना रिवीजन करेंगे, बहुत ज़्यादा, जितना हो सके उतना ज़्यादा रिवीजन करना है आपको। तो कल सुबह में जुड़ना भी नहीं बोलेंगे, सात बजे सुबह सेवन ए एम पे। देखिए कितना अच्छा रहता है, आप लाइव क्लास में आते हैं, चैप्टर खत्म हो गया, आपको जो फील मिलता है वो अलग फील रहता है। आप बाद में देखते हैं क्या मजा आता है, वो बाद में देखते होंगे मम्मी ये काम है, अच्छा ठीक है आ रहा हूँ, पापा ये काम है जा रहा हूँ, अभी आ रहा हूँ, क्लास खत्म ही नहीं हो पाती, लाइव देख रहे हैं खत्म हो गया चैप्टर, काम खत्म, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, bye bye, take care, thank you.